हेलो डियर स्टूडेंट, यहाँ पर हम स्टार्ट करेंगे breathing and exchange of gases. पिछले वाले वीडियो में हमने डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन का जो टॉपिक था कंप्लीट हमने वीडियो अपलोड कर दिया यूट्यूब पर। यहाँ पर हम chapter number seventeen class eleventh N C R T human physiology में breathing and exchange of gases हम पढ़ रहे हैं। इसमें हम आपको क्या क्या टॉपिक पढ़ाएंगे? Respiratory system, respiratory organ, breathing mechanism क्या होगा, exchange of gases, transport of gas, regulation. फिर इसके बाद हम पढ़ेंगे रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर। रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर क्या है, रेस्पिरेटरी ऑर्गन। यहाँ पर हम रेस्पिरेटरी ऑर्गन स्टार्ट करते हैं। तो रेस्पिरेटरी ऑर्गन में पढ़ने से पहले यहाँ पर हम आपको यहाँ पर इम्पोर्टेंट पॉइंट लिखा है, इम्पोर्टेंट पॉइंट बताता हूँ। जैसे पिछले वाले चैप्टर से हम रिलेट करते हैं। देखिए कोई भी बायो एक दूसरे चैप्टर से एक दूसरे रिलेट होता है। पिछले वाले वीडियो में हमने ये पढ़ा था कि जो डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन में जो सिंपल मॉलिक्यूल थे, glucose, amino acid, fatty acid, इन सब का एब्जॉर्प्शन ब्लड में हो चुका था। अब वही ब्लड से इनको हम टिश्यू पास पहुंचाएंगे। जब टिश्यू पास पहुंचेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमें रेस्पिरेशन पढ़ना, कॉन्सेप्ट समझिए। जब ये ग्लूकोज, अमीनो एसिड और फैटी एसिड टिश्यू पास पहुँच जाएंगे, टिश्यू के पास जब पहुँच जाएंगे और टिश्यू के अंदर ऑलरेडी प्रेजेंट होंगे और ऑक्सीजन को यूज करके, ये ऑक्सीजन का यूज करके इनका सिंपल मॉलिक्यूल का जो ग्लूकोज, अमीनो एसिड और फैटी एसिड, इनका ब्रेकडाउन होगा। जब ये ब्रेकडाउन होंगे, इससे क्या होगा, एनर्जी रिलीज होगा और यही एनर्जी वेरियस एक्टिविटी के लिए हम यूज कर सकते हैं। और जब स्वाभाविक बात है, कोई सेल है, अगर उस जैसे मान लीजिए सेल है, हम ये स्ट्रक्चर आपको दिखाता हूँ। जैसे ये सेल है, ये सेल है, इसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट पड़े हैं, इस सेल में मेटाबॉलिज्म होगा। और यहाँ पर जब ये सेल ऑक्सीजन के संपर्क में जब आएगा, क्योंकि अब यहाँ पर ये सेल है और सेल के जैसे ऑक्सीजन संपर्क में आएगा तो यहाँ पर जो ग्लूकोज मॉलिक्यूल होगा, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में इनका कैटाबॉलिज्म होगा, ब्रेकडाउन होगा, तो किसमें कार्बन डाइऑक्साइड में टूट जाएंगे, प्लस वाटर में टूट जाएंगे, प्लस एनर्जी बनेगा। देखिए वाटर और एनर्जी यूज तो हो जाते हैं, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड एक हार्मफुल प्रोडक्ट है, क्योंकि इसे हम अपने बॉडी से हमें रिमूव करना है। अब यही देखिए, जो हार्मफुल कंपाउंड कार्बन डाइऑक्साइड है, इनको हमें रिलीज करना है कैटाबॉलिज्म रिएक्शन के दौरान, क्योंकि जो हमने अभी रिएक्शन बताया था ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन ये जो रिएक्शन होगा तो यहाँ पर carbon dioxide plus water plus energy जो बनेगा, इस रिएक्शन को हम कैटाबोलिज्म रिएक्शन कहते हैं। इस रिएक्शन को कैटाबोलिज्म रिएक्शन कहते हैं। और कैटाबोलिज्म रिएक्शन के दौरान जो भी कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा उसको हमें एलिमिनेट करना होगा सेल से। अब कार्बन डाइऑक्साइड को हम क्या करेंगे, हार्मफुल कंपाउंड है, इसे हमें क्या करते हैं, सेल से हम इसे कार्बन डाइऑक्साइड को एलिमिनेट करेंगे। कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस सेल और रिलीज आउट, जो भी कार्बन डाइऑक्साइड सेल में प्रोड्यूस होंगे उसको हम सेल से रिलीज करवा देंगे, बाहर निकाल देंगे। रेस्पिरेशन, Breathing किसे कहते हैं? या Breathing का दूसरा नाम हम रेस्पिरेशन जानते हैं। तो Breathing किसे कहते हैं? Breathing उसे कहते हैं एटमॉस्फेयर का जो ऑक्सीजन है वो हमारे लंग्स में आए और जो लंग्स में कार्बन डाइऑक्साइड जो प्रोड्यूस है उसको हम एटमॉस्फेयर में भेज देते हैं, उसी को हम क्या कहते हैं, Breathing कहते हैं। Breathing एक ऐसा प्रोसेस जहाँ पर क्या होगा, गैसेस का एक्सचेंज होगा। गैस में दो ही गैस आते हैं, एक ऑक्सीजन एक कार्बन डाइऑक्साइड। एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड लंग्स से बाहर जाएगा और एटमॉस्फेयर से जो ऑक्सीजन होगा वो लंग्स में आएगा, यहाँ पर एक्सचेंज होगा, अदला बदला होता है। उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, Breathing या रेस्पिरेशन कहते हैं। अब हम पढ़ते हैं रेस्पिरेटरी ऑर्गन। रेस्पिरेटरी ऑर्गन की Breathing का जो मैकेनिज्म होगा वो अलग-अलग एनिमल में अलग-अलग तरीके से होता है। दो चीज़ पे डिपेंड करता है मेनली, एक तो हैबिटेट पे डिपेंड करता है, दूसरा क्या होता है लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पे डिपेंड करता है। एनिमल टिश्यू में आप पढ़ेंगे लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन चार लेवल का होता है। जब हम एनिमल टिश्यू पढ़ाएँगे तो वहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। जैसे लोअर इनवर्टिब्रेट हुआ, जैसे लोअर इनवर्टिब्रेट हुआ, लोअर इनवर्टिब्रेट में, लोअर इनवर्टिब्रेट में जैसे स्पंज हुआ, सिलेंट्रेट हुआ, फ्लैटवार्म हुआ, इनका जो गैसेस का जो एक्सचेंज होगा किसके द्वारा होता है, सिंपल डिफ्यूजन द्वारा होता है। सिंपल डिफ्यूजन किसे कहते हैं? सिंपल डिफ्यूजन एक ऐसा प्रोसेस होता है जहां पर कोई एनर्जी का खर्च नहीं होता है। सिंपल डिफ्यूजन द्वारा होता है over the entire body surface. Body के सरफेस में सिंपल डिफ्यूजन होगा और सिंपल डिफ्यूजन द्वारा गैसेस का एक्सचेंज होता है। जैसे अर्थवार्म हुआ, अर्थवार्म में जो गैसेस का एक्सचेंज होता है मॉइस्ट क्यूटिकल थ्रू होता है, मॉइस्ट क्यूटिकल थ्रू। और इंसेक्ट की बात करें यदि हम, इंसेक्ट में क्या होता है, नेटवर्क ऑफ ट्यूब या ट्रैकियल ट्यूब पाया जाता है। उसमें क्या पाया जाता है, ट्रैकियल ट्यूब पाया जाता है। इसके थ्रू एटमॉस्फेरिक जो एयर होगा वो बॉडी के अंदर ट्रांसपोर्ट हो जाता है।
फिर इसके बाद लंग्स, यहाँ पर हम पढ़ते हैं गिल। गिल को दूसरा नाम हम कहते हैं ब्रैंक ब्रैंकियल रेस्पिरेशन कहते हैं। गिल्स को हम ब्रैंकियल रेस्पिरेशन कहते हैं। गिल का दूसरा नाम एक वेस्कुलर स्ट्रक्चर होता है। गिल्स जो होती है एक्वेटिक आर्थ्रोपोड और मोलस्का में पाए जाते हैं। एक्वेटिक आर्थ्रोपोडा और मोलस्का में गिल्स पाया जाता है। और जबकि लंग्स, लंग्स को एक दूसरा नाम वेस्कुलराइज बैग कहते हैं। लंग्स के द्वारा जो रेस्पिरेशन होगा उसे हम क्या कहते हैं, पल्मोनरी रेस्पिरेशन कहते हैं। गिल्स के रेस्पिरेशन को ब्रैंकियल रेस्पिरेशन कहते हैं और लंग्स द्वारा जो रेस्पिरेशन होगा वो है पल्मोनरी रेस्पिरेशन कहते हैं। और पल्मोनरी रेस्पिरेशन, पल्मोनरी रेस्पिरेशन या लंग्स द्वारा जो रेस्पिरेशन होगा टेरेस्ट्रियल एनिमल करते हैं, जो टेरेस्ट्रियल में होते हैं। टेरेस्ट्रियल में जो एनिमल होते हैं वहाँ पर गैसेस का एक्सचेंज करते हैं। जो लंग्स द्वारा रेस्पिरेशन टेरेस्ट्रियल एनिमल में पाया जाता है और इनमें लंग्स द्वारा गैसेस का एक्सचेंज होता है। कुछ ऐसे बॉडी ब्रेट होते हैं जिसमें फिश, फिश में जो रेस्पिरेशन गिल के थ्रू होता है, और जबकि एम्फीबिया, रेप्टाइल्स, बर्ड और मैमल्स, इनका जो रेस्पिरेशन होता है वो लंग्स के थ्रू होता है। और ख़ास बात ये होता है एम्फीबिया में स्पेशली यदि हम फ्रॉग की बात करें, फ्रॉग में जो रेस्पिरेशन होगा मॉइस्ट स्किन थ्रू होता है। इस प्रकार का रेस्पिरेशन को हम कहते हैं क्यूटेनियस रेस्पिरेशन कहते हैं। जो मॉइस्ट स्किन द्वारा रेस्पिरेशन होता है ऐसे रेस्पिरेशन को हम कहते हैं क्यूटेनियस रेस्पिरेशन कहते हैं। फ्रॉग्स में दो चीज़ से द्वारा रेस्पिरेशन होता है, एक तो लंग्स द्वारा भी होता है और दूसरा मॉइस्ट स्किन द्वारा भी रेस्पिरेशन होता है। अब हम पढ़ते हैं human respiratory system. Human respiratory जो सिस्टम होता है, एक पेयर एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल होता है। एक पेयर जो एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल होगा ये अपर लिप के ऊपर पाया जाता है, जिसे हमारा जो दोनों जो ये जो होल दिखाई दे रहे हैं नाक में, जो इसी को हम क्या कहते हैं एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल कहते हैं। जो दोनों छेद दिख रहे हैं अपर लिप के ऊपर, उसी को हम क्या कहते हैं एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल। ये एक पेयर पाए जाते हैं। और जो एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल होगा, एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल जो होता है ये ओपन होता है नेजल पैसेज, नेजल पैसेज में ओपन होता है, और ये नेजल पैसेज नेजल चैम्बर में ओपन होता है। और जब ये nasal chamber open into the pharynx, pharynx में ओपन होगा, और फायरिंग्स एक कॉमन चैम्बर होगा फूड और फायरिंग्स एक कॉमन चैम्बर होगा फूड और एयर के लिए होता है।
अब यही फैरिंग्स ओपन होता है larynx region of trachea, larynx में ओपन होगा, फिर इसके बाद ट्रैकिया में ओपन होगा, क्योंकि जो लैरिंग्स होगा वो ट्रैकिया का फर्स्ट पार्ट ही होता है। Pharynx open into the larynx, larynx open into the trachea, क्योंकि जो ट्रैकिया का फर्स्ट पार्ट को हम लैरिंग्स कहते हैं। लैरिंग्स को हम क्या कहते हैं? कार्टिलेजिनस। लैरिंग्स को साउंड बॉक्स हम कहते हैं, जिसे जो हम बोलते हैं वो लैरिंग्स द्वारा ही साउंड प्रोड्यूस होगा, क्योंकि जो हम बोलते हैं लैरिंग्स द्वारा ही होता है, इसी द्वारा हम बोल पाते हैं, ये साउंड प्रोडक्शन का काम करता है, इसलिए लैरिंग्स को हम क्या कहते हैं? साउंड बॉक्स कहते हैं। लैरिंग्स बना होता है सेवन कार्टिलेजिनस से बना होता है। जब हम निगलते हैं भोजन, जिससे ग्लाटिस है, ये ट्रैकिया है, और इसके ऊपर क्या होता है, एक इपीग्लाटिस पाए जाते हैं, जो हम दिखा रहे हैं, इसे हम क्या कहते हैं? इपीग्लाटिस कहते हैं। अब जिसे हम खाना, जब हम भोजन निगलते हैं, निगलने के दौरान जो इपीग्लाटिस होगा, इपीग्लाटिस एक थिन इलास्टिक कार्टिलेजिनस फ्लैप होता है जो ग्लाटिस को कवर करता है। जब हम भोजन को निगलते हैं तो prevent the entry of food into the larynx, larynx के अंदर भोजन जाने से रोकता है एपिग्लाटिस। ट्रैकिया एक स्ट्रेट ट्यूब होता है। ट्रैकिया जिसे क्या होता है, इसे ट्रैकिया होता है, ये ट्रैकिया क्या होता है, एक स्ट्रेट ट्यूब होता है, और स्ट्रेट ट्यूब क्या होता है, फिफ्थ ऐसे थोरेकिक पे ऐसे डिवाइड हो जाता है, यही लिखा है थ्योरी में। ये सब क्या रीजन होता है, ट्रैकिया रीजन होता है। यहाँ पर लिखा है कि ट्रैकिया एक स्ट्रेट ट्यूब होता है और stand of the mid thoracic cavity, mid thoracic cavity में स्टैंड कर जाता है, और जब मिड थोरेकिक कैविटी तक स्टैंड कर जाता है, divide into the fifth thoracic vertebra, T five में डिवाइड हो जाता है, फिफ्थ थोरेकिक वर्टिब्रा, और राइट और लेफ्ट ब्रांकाई में चेंज हो जाता है। ये प्राइमरी ब्रांकाई है और ये सेकेंडरी ब्रांकाई है, प्राइमरी और सेकेंडरी ब्रांकाई, क्योंकि जो राइट साइड होगा वो राइट ब्रांकाई में ओपन होगा और जो लेफ्ट साइड होगा तो लेफ्ट ब्रांकाई में ओपन होगा। और ईच ब्रांकाई, जो ईच ब्रांकाई होता है, जैसे प्राइमरी ब्रांकाई में प्रत्येक जो प्राइमरी ब्रांकाई, जो ईच प्राइमरी ब्रांकाई, इनका रिपीट डिवीजन होगा, सेकेंडरी और टर्सरी ब्रांकाई में ओपन होते हैं, सेकेंडरी और टर्स-, सेकेंडरी टर्सरी में ओपन होगा और टर्सरी ओपन इनटू the ब्रांकियोलो में ओपन, ओपन होगा, और ब्रांकियोल End up of very thin terminal bronchiole. अब हम देखते हैं, अब यही टर्मिनल जो ब्रांकाई ब्रांक्यूल होगा वो टर्मिनल ब्रांक्यूल में ओपन होगा, और टर्मिनल ब्रांक्यूल जो होता है वो बहुत पतला होता है, वेरी थिन होता है। जैसे यहाँ पर लिखा है ट्रैकिया में। अब यहाँ पर हम बात करते हैं incomplete cartilaginous ring. Incomplete cartilaginous जो रिंग होता है ऐसे सी शेप होता है, कंप्लीट रिंग नहीं होता है, ये हाफ रिंग होता है। इनकम्प्लीट कार्टिलेजिनस रिंग का शेप जो होता है सी शेप होता है। इनकम्प्लीट कार्टिलेजिनस जो रिंग होता है कहाँ कहाँ तक पाए जाते हैं, ट्रैकिया से स्टार्ट होगा, फिर primary bronchi, secondary bronchi, tertiary bronchi और इनिशियल ब्रांकियोल तक पाया जाता है। जो इनकम्प्लीट कार्टिलेजिनस जो रिंग होता है, इनकम्प्लीट कार्टिलेजिनस जो रिंग होगा, इनकम्प्लीट कार्टिलेजिनस रिंग ट्रैकिया से स्टार्ट होगा और इनिशियल ब्रांकियोल में समाप्त होगा। और प्रत्येक terminal bronchiole very thin bag like structure है, उसे हम क्या कहते हैं, एल्वियोलाई कहते हैं, उसमें जाके वो ओपन हो जाता है। टर्मिनल ब्रांकियोल से किस चीज़ का फॉर्मेशन होता है, एल्वियोलाई का फॉर्मेशन होता है। एल्वियोलाई जो होता है वेरी थिन होता है, इरेगुलर वाल होता है और वेस्कुलराइज बैग लाइक स्ट्रक्चर होता है। जो टर्मिनल ब्रांकियोल एल्वियोलाई में ओपन होगा। अब क्या होगा, यहाँ पर लंग्स किसे कहते हैं, लंग्स हम उसे कहते हैं branching network of bronchi. Bronchi में क्या होगा, प्राइमरी ब्रांकाई, सेकेंडरी ब्रांकाई और टर्सरी ब्रांकाई। यहाँ पर लिखा है लंग्स किसे कहते हैं, लंग्स जो होती है branching network of bronchi, primary bronchi, secondary bronchi, tertiary bronchi और ब्रांकियोल और एल्वियोलाई, इन सब की मिला के हम क्या कहते हैं, लंग्स कहते हैं। क्लियर। अब लंग्स जो होती है हमारे बॉडी में दो लंग्स होते हैं, और जो दोनों लंग्स होते हैं, जो दोनों लंग्स होते हैं वो डबल लेयर द्वारा, डबल लेयर प्लूरा द्वारा कवर्ड होते हैं, और लेयर के बीच में प्लूरा फ्लूइड पाया जाता है। और प्लूरा फ्लूइड का काम ये होता है reduce the friction of the lung surface, lung के सरफेस को घर्षण से बचाते हैं। जो आउटर प्लूरा मेम्ब्रेन होगा, आउटर जो प्लूरा होगा वो थोरेकिक चैम्बर के संपर्क में होगा, थोरेकिक, थोरेकिक चैम्बर के संपर्क में होगा। अब जबकि इनर जो प्लूरा मेम्ब्रेन होगा और इनर प्लूरा मेम्ब्रेन वो लंग के सरफेस के संपर्क में होगा। अब हम पढ़ते हैं यहाँ पर रेस्पिरेटरी सिस्टम। रेस्पिरेटरी जो सिस्टम होगा, रेस्पिरेटरी सिस्टम दो प्रकार होते हैं। एक तो क्या होगा, कंडक्टिंग पार्ट होगा, और दूसरा क्या होता है, रेस्पिरेटरी अथवा एक्सचेंज पार्ट होगा। कंडक्टिंग पार्ट कहाँ से स्टार्ट होगा? कंडक्टिंग पार्ट जो होती है एक्सटर्नल नास्ट्रिल से स्टार्ट होगा और टर्मिनल ब्रांकियोल तक समाप्त होगा, उसे हम क्या कहते हैं, conducting part. Conducting part external nostril से स्टार्ट होगा और जाके ख़त्म कहाँ होगा, टर्मिनल ब्रांकियोल में ख़त्म होगा, तो उसे कंडक्टिंग पार्ट कहते हैं। जबकि जो एक्सचेंज पार्ट होगा, जो एक्सचेंज पार्ट होगा वो एल्वियोलाई से स्टार्ट होगा, एल्वियोलाई से स्टार्ट होगा, एल्वियोलाई और उसके डक्ट दो चीज़ मिलकर, एल्वियोलाई और एल्वियोलाई के डक्ट मिलके क्या होता है, रेस्पिरेटरी अथवा exchange, respiratory system, respiratory part या एक्सचेंज पार्ट बनाते हैं। अब जो कंडक्टिंग पार्ट का काम क्या होता है, कंडक्टिंग पार्ट के चार काम होते हैं। फर्स्ट काम होता है atmospheric air into the alveoli. जो एटमॉस्फेयर का जो हवा होता है वो हमारे लंग्स में आता है या एल्वियोलाई में आता है। और दूसरा काम ये होता है clear the foreign, clear the clear from foreign particle. जैसे कोई डस्ट पार्टिकल हो या कोई बैक्टीरिया हो, कंडक्टिंग पार्ट क्या होगा, उन सबको पूरा सफा, पूरा क्लियर पार्टिकल करके लेगा, तो वहाँ पर कोई बैक्टीरिया और कोई डस्ट पार्टिकल नहीं होगा, पूरा साफ सुथरा पार्टिकल आएंगे हमारे लंग्स के अंदर। और क्या काम होता है कंडक्टिंग पार्ट का, ह्यूमिडिफाइड है, नमी प्राप्त करता है। And bring the air to the body temperature. यदि हमारे जिस तरह हमारा बॉडी का टेम्परेचर होगा उसी टेम्परेचर के अनुसार हमारे कंडक्टिंग पार्ट का काम होता है। जितना बॉडी का हमारे टेम्परेचर होगा उतना टेम्परेचर, बाहर का जो टेम्परेचर मान लीजिए अगर 40 डिग्री सेल्सियस है और हमारी बॉडी टेम्परेचर तीस मान लीजिए सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है, तो जितना बॉडी का हमारा टेम्परेचर होगा उसी टेम्परेचर के अनुसार एयर हमारे बॉडी में इंटर करेगा। कंडक्टिंग पार्ट काम यही होता है। और एक्सचेंज, एक्सचेंज पार्ट का क्या काम होता है, एक्सचेंज का, एक्सचेंज पार्ट का काम ये होता है, यहीं पर एक्चुअल गैसेस का डिफ्यूजन होगा बिटवीन the blood और एटमॉस्फेयर एयर के बीच में होता है। स्पेशली यहीं पर एक्चुअल अगर पूछा जाए एक्चुअल डिफ्यूजन गैसेस का कहाँ पर होता है, एक्सचेंज पार्ट में होगा, बिटवीन ब्लड और एटमॉस्फेयर एयर के बीच में। लंग्स जो होता है हमारे सिचुएटेड होगा थोरेकिक चैम्बर, और थोरेकिक चैम्बर किसे कहते हैं, जिसे हम आपको स्ट्रक्चर दिखाते हैं। ये क्या होगा, जैसे नेक हो गया, ये पूरा हमारा क्या होगा, इतना पूरा जो पार्ट होगा, इतना जो हम पार्ट को हम क्या कहते हैं, ट्रंक कहते हैं। इतने पार्ट को हम ट्रंक कहते हैं। इसके डिवाइड होता है, ट्रंक डिवाइड होता है, एक मस्कुलर स्ट्रक्चर होता है, उसे हम क्या कहते हैं, डायफ्राम कहते हैं। इसे हम डायफ्राम कहते हैं। डायफ्राम दो रीजन बात, बा, दो रीजन को सेपरेट करता है। इस रीजन को हम क्या कहते हैं, थोरेकिक रीजन कहते हैं, और इस री, इस रीजन को हम क्या कहते हैं, थोरेकिक रीजन कहते हैं, और इसे हम क्या कहते हैं, एब्डोमिनल रीजन कहते हैं। और थोरेकिक चैम्बर में ही लंग सिचुएटेड होगा, जिससे हमारा क्या होगा, नेक रीजन होता है। यहाँ से क्या होता है, ट्रेकिया पास होगा, और ट्रेकिया इसे डिवाइड होगा राइट और लेफ्ट प्राइमरी ब्रांकाई में, और ये क्या होता है, इसे हम, और यहाँ पर फिर इसके बाद लंग्स हो गया, प्राइमरी और सेकेंडरी, प्राइमरी ब्रांकाई राइट और लेफ्ट में डिवाइड होगा, और जाके ओपन होता है लंग्स सरफेस में ओपन होगा। यही लिखा है। लंग्स जो होता है सिचुएटेड होगा थोरेकिक चैम्बर में, और थोरेकिक जो चैम्बर होगा एनाटॉमिकली एयर टाइट चैम्बर है। एयर टाइट, एयर टाइट चैम्बर मतलब क्या होता है, ना तो एयर अंदर जाएगा ना तो एयर बाहर निकलेगा। एयर टाइट चैम्बर मतलब यही होता है। यदि थोरेकिक जो, जो चैम्बर होगा डार्सली, डार्सली मतलब पीठ के साइड होगा, डार्सली पीठ साइड में, डार्सली अगर समझिए तो समझे वो पीठ साइड होगा। अगर हम वेंट्रल कहेंगे तो या चेस्ट साइड को हो या चेस्ट सीने साइड होगा, उसे वेंट्रल रीजन कहते हैं। और डार्सल रीजन जो होती है हमारे पीठ के जो रीजन होगा वो डार्सल रीजन होगा, पीछे का जो हिस्सा होगा। जो डार्सली में वर्टिब्रल कॉलम पाए जाते हैं, और जबकि वेंट्रल रीजन में स्टर्नम होते हैं और लेटरल रीजन में रिब्स होते हैं। और लोअर सरफेस पे क्या होता है, डायफ्राम होता है, और डायफ्राम का जो शेप होगा डोम शेप होगा। थोरेकिक चैम्बर किस किस चीज़ से बना होता है, फर्स्ट हमारा क्या होगा, देखिए डार्सल साइड में वर्टिब्रल कॉलम हो गया, और वेंट्रल साइड में स्टर्नम हो गया, लेटरल साइड रिब्स हो गया, और लोअर साइड में डायफ्राम हो गया। जैसे एनाटॉमिकल हमारे जो लंग्स होते हैं, हमारे जो थोरेक्स होते हैं, थोरेक्स के अंदर जो लंग्स होते हैं ये इस तरह सेटअप होते हैं। यदि थोरेकिक कैविटी में यदि कोई चेंज होता है, थोरेकिक कैविटी के वैल्यू में यदि कोई भी चेंज होगा, ये हमें चेंज कहाँ पर देखने मिलता है, पल्मोनरी कैविटी में या लंग्स कैविटी में हमें चेंज देखने को मिलता है। रिफ्लेक्शन हमें पल्मोनरी कैविटी या लंग्स कैविटी में देखने को मिलता है। हम डायरेक्ट यहाँ पर लिखा स्पष्ट है, can not direct alter the pulmonary volume, pulmonary volume. हम डायरेक्ट पल्मोनरी वॉल्यूम को चेंज नहीं कर सकते हैं। जब तक थोरेकिक कैविटी में कोई चेंज नहीं हुआ तब तक पल्मोनरी कैविटी में कोई चेंज हमें नहीं देखने मिलेगा। यहाँ पर एक पॉइंट लिखा है, respiration involve the following step. Total पाँच स्टेप होते हैं। पाँच स्टेप बताने से पहले मैं आपको एक फिगर ड्रा करता हूँ, एक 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 स्टेप वहाँ पर समझ आ, आपको आ जाएगा। जैसे ये क्या होता है, लंग्स होते हैं, ये लंग्स हो गया, लंग्स, ये ब्लड होता है। फिर इसके बाद क्या होगा, इस तरह टिश्यू होते हैं, ग्रुप ऑफ सेल को हम टिश्यू कहते हैं। ये क्या होगा, लंग्स हो गया, ये ब्लड हो गया, ये यहाँ सब क्या होता है, ब्लड भरे हैं, ब्लड, ये सब ब्लड हो गया, ब्लड हो गया, और ये क्या होता है, टिश्यू हो गया। देखिए सबसे पहले क्या होगा, यहाँ पर क्या होगा, एटमॉस्फेयर का एयर लंग सरफेस में आएगा, यहाँ पर ऑक्सीजन आया और यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल जाएगा। ये पहला होता है, Breathing इसे कहते हैं, गैसेस का एक्सचेंज होता है। और दूसरा नंबर क्या होगा, यहाँ पर एल्वियोलाई होगा, यहाँ पर क्या होगा, ऐसे एल्वियोलाई होगा, और यहाँ से गैस ऐसे आएगा, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन ऐसे आएगा एल्वियोलाई, और कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ से ऐसे निकलेंगे एल्वियोलाई से, और यहाँ पर गैस का एक एक्सचेंज यहाँ पर भी देखने मिलेगा। यहाँ पर ऑक्सीजन आ रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड निकल रहा है। फिर यही जो ऑक्सीजन होगा, ऐसे ऑक्सीजन आएगा, ऐसे ऑक्सीजन आएगा, फिर ब्लड से होते हुए ऑक्सीजन टिश्यू के पास पहुँच जाएगा, यहाँ पर ऑक्सीजन टिश्यू पास पहुँच जाएगा। फिर इसके बाद सेल ने ऑक्सीजन को यूटिलाइज किया और यूटिलाइज के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड भी निकलेंगे, और कार्बन डाइऑक्साइड इस तरह ऐसे जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड ऐसे निकल के फिर ऐसे कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल जाएगा। तो हमारा पड़े लंग्स, फिर ब्लड, फिर इसके बाद टिश्यू। अब देखिए यही फिगर को हम यहाँ पर स्टेप दिया गया है। कौन कौन स्टेप है? पहला क्या होता है, Breathing. Breathing को हम कहते हैं पल्मोनरी वेंटिलेशन। इसमें क्या होगा, जो एटमॉस्फेयर का जो एयर होगा वो बॉडी के अंदर आएगा, और जो लंग्स के अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड रिच एयर है उसको बाहर भेज दिया जाएगा, उसी को हम कहते हैं Breathing. मतलब सिंपल समझिए, यहाँ पर गैसों का एक्सचेंज ही Breathing कहलाता है। दूसरा क्या हम पढ़े थे, डिफ्यूजन। डिफ्यूजन गैसेज होगा किसके बीच, एल्वियोलर मेम्ब्रेन और ब्लड के बीच होगा, अभी हमने दिखाया था। तीसरा क्या होगा, अब यही गैस ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं। और चौथा नंबर ये है, डिफ्यूजन हो रहा है गैसेस का बिटवीन the blood और टिश्यू, ब्लड और टिश्यू के बीच में गैस का डिफ्यूजन हो रहा है। चौथा नंबर ये होता है, फिफ्थ नंबर हमारा हो जाएगा utilization of oxygen by the cell. अब सेल ने ऑक्सीजन को यूटिलाइज किया करेगा कैटाबॉलिक रिएक्शन के दौरान, और जब इसके दौरान फिर क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होगा। कार्बन डाइऑक्साइड जब रिलीज होगा और वही हमें सेलुलर रेस्पिरेशन, हम इसको डिटेल पढ़ेंगे। अब हम आपको स्ट्रक्चर बताई दिए, एक बार हम आपको और स्ट्रक्चर यहाँ पर बना के दिखा दे रहा हूँ। जिससे हमारा क्या होगा, देखिए लंग्स हो गया, ये हमारा लंग्स हो गया, और लंग्स के अंदर ऐसे बहुत सारे एल्वियोलाई हैं, बहुत सारे एल्वियोलाई हैं। और फिर इसके बाद ओपन होता है, क्योंकि यहाँ पर गैस के भी हमने पहला स्टेप हमारा ये था, दूसरा स्टेप हमारा ये था, एक्सचेंज हो रहा है एल्वियोलाई और ब्लड के बीच गैस का एक्सचेंज हो रहा है, डिफ्यूजन हो रहा है। देखिए जब यहाँ डिफ्यूजन होगा और फिर यहाँ पर ट्रांसपोर्ट हो रहा है, ट्रांसपोर्ट होने के बाद यहाँ पर जो टिश्यू होते हैं, फिर यहाँ पर डिफ्यूजन होगा। चौथा नंबर हमारा ये हो जाएगा। देखिए ब्लड और टिश्यू के बीच डिफ्यूजन हो रहा है गैसेस का, ऑक्सीजन और आ रहे हैं, अब कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पर ऐसे जाएंगे, कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पर ऐसे जाएंगे। फिर क्या होगा, ऑक्सीजन ने चौथा स्टेप है, पांचवा स्टेप यहाँ पर हो जाएगा, चौथा स्टेप ये हो जाएगा डिफ्यूजन। अब पांचवा स्टेप क्या होगा, वही ऑक्सीजन सेल यूज करेगा या टिश्यू यूज करेगा, क्योंकि ग्रुप ऑफ सेल को टिश्यू कहते हैं, या हम कहें सेल या टिश्यू यूज करेगा। पांचवा नंबर ये है। फिर इसके बाद यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड ऐसे फिर निकल जाएगा। ये हो गया हमारा लंग्स, ये हमारा ब्लड हो गया, यहाँ पर सब ब्लड भरे हैं और ब्लड वेसल्स हैं, और ये सब क्या है, टिश्यू हो गया। ये सब हमने टिश्यू बनाया है, या हम cell. Mechanism of breathing, mechanism of breathing में दो स्टेप होते हैं। एक तो दो स्टेज हमें देखने मिलेगा, एक तो इंस्पायरेशन होता है, दूसरा एक्सपायरेशन होगा। इंस्पायरेशन किसे कहते हैं? इंस्पायरेशन उसे कहते हैं इंस्पायरेशन वह घटना होता है जिसे एटमॉस्फेयर का जो एयर होगा हम अपने बॉडी के अंदर लेके आते हैं तो उसे इंस्पायरेशन कहते हैं। एटमॉस्फेयर एयर ड्राइन, यदि हम बॉडी के अंदर या लंग्स के अंदर हम एयर को हमारे जब इंटर होता है उसे इंस्पायरेशन कहते हैं। यदि और दूसरा एक्सपायरेशन किसे कहते हैं? यदि एल्वियोलर से एयर हमारे एटमॉस्फेयर में जाता है उसे हम एक्सपायरेशन कहते हैं। लंग्स के अंदर एयर अंदर भी आता है और बाहर भी जाता है। इसके मूवमेंट के लिए इसमें प्रेशर ग्रेडियंट ही रिस्पॉन्सिबल होगा। और प्रेशर ग्रेडियंट किसके बीच स्थापित होता है? एटमॉस लंग्स और एटमॉस्फेयर के बीच में। और प्रेशर ग्रेडियंट की वजह से क्या होगा? लंग्स के अंदर एयर का मूवमेंट होगा, इनसाइड भी जा सकता है लंग्स से और बाहर भी जा सकता है। और प्रेशर ग्रेडियंट क्या होता है? प्रेशर ग्रेडियंट मीन्स क्या होता है? Pressure difference. अब इंस्पायरेशन, इंस्पायरेशन, इंस्पायरेशन जो लंग्स, इंस्पायरेशन हम स्टार्ट करते हैं अब डिटेल। क्यों होता है इंस्पायरेशन? लंग्स के अंदर जो प्रेशर होता है उस प्रेशर को हम क्या कहते हैं? इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर कहते हैं। और लंग्स के अंदर जो इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर होगा वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर से इंस्पायरेशन वाली घटना में लंग्स के अंदर जो इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर होगा एटमॉस्फेयर के प्रेशर से कम होगा। इसका मतलब ये होता है कि लंग्स के अंदर निगेटिव प्रेशर होना चाहिए। यदि लंग्स के अंदर निगेटिव प्रेशर हो रहा है एटमॉस्फेयर के रिस्पेक्ट में तो इंस्पायरेशन उसे हम कहेंगे। और एक्सपायरेशन में क्या होगा? एक्सपायरेशन में ये होता है कि जो इंट्रापल्मोनरी जो प्रेशर होगा वो ज़्यादा होगा as compare to the atmospheric pressure के अपेक्षा। और जो ग्रेडियंट जो बन रहा है, जो ये ग्रेडियंट जो जनरेट हो रहा है, ये डायफ्राम और मसल्स की वजह से होता है। एक्सटर्नल और इंटर, इंटरनल इंटरकॉस्टल मसल्स होता है। और जो ग्रेडियंट जनरेट होने का दो कारण होता है, एक तो डायफ्राम और एक्सटर्नल और इंटरनल इंटरकॉस्टल मसल्स, और internal intercostal muscles between the rib, rib के बीच में पाया जाता है। डायफ्राम और इंटरकॉस्टल मसल्स दोनों क्या करते हैं? ग्रेडियंट को जनरेट करते हैं।
और इंस्पायरेशन जब इनिशिएट होगा तो क्या होगा, डायफ्राम में कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट मतलब डायफ्राम में फ्लैट आ जाएगा, फ्लैट शेप। डायफ्राम जब कॉन्ट्रैक्शन मतलब फ्लैट हो जाएगा, डायफ्राम ऐसे चपटा हो जाएगा। डायफ्राम में जब कॉन्ट्रैक्शन होगा तो जो थोरेकिक चैम्बर के जो वॉल्यूम होगा वो एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस में बढ़ जाएगा, और बढ़ने की वजह से जो एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल्स वो कॉन्ट्रैक्ट करेगा और रिब्स और स्टर्नम लिफ्ट अप मतलब बाहर तरफ खींचे चले आते हैं। रिब्स और स्टर्नम बाहर तरफ खींचे चले आते हैं। और इसी की वजह से जब रिब्स और स्टर्नम बाहर तरफ ऐसे खींचे चले आते हैं तो क्या होगा, थोरेकिक चैम्बर के वॉल्यूम में जब इंक्रीज होगा डार्सो वेंट्रल एक्सिस में, हम कहेंगे कि थोरेकिक जो वॉल्यूम होगा वो इंक्रीज कर गया। और थोरेकिक वॉल्यूम का बढ़ना ही किसके समान होता है, पल्मोनरी वॉल्यूम। हमने यही पहले बताया था, ये जब थोरेकिक वॉल्यूम का जो हमें चेंज होगा उसी के समान पल्मोनरी वॉल्यूम में हमें चेंज दिखाई देगा। जब तक हम थोरेकिक वॉल्यूम में हम चेंज नहीं करेंगे तब तक हमें पल्मोनरी वॉल्यूम में हमें चेंज नहीं दिखेगा। और जब पल्मोनरी वॉल्यूम में जब हमें इंक्रीज हो गया, स्वाभाविक बात है बास लॉ के अनुसार अगर वॉल्यूम बढ़ेगा प्रेशर घटेगा, अगर पल्मोनरी वॉल्यूम बढ़ गया तो इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर घट जाएगा, क्योंकि हमें लंग्स के अंदर इंस्पायरेशन करना है। हमारा कॉन्सेप्ट है लंग्स के अंदर प्रेशर अगर कम होगा, एटमॉस्फेयर प्रेशर ज़्यादा होगा, तो हमेशा जो गैस का जो ट्रांसफ़र होगा वो हायर से लो तरफ होगा। बाहर एटमॉस्फेयर का प्रेशर ज़्यादा होगा, अंदर लंग्स के अंदर प्रेशर कम होगा, तो हायर प्रेशर से कम प्रेशर की तरफ गैस का मूवमेंट होगा। तो क्योंकि हम इंस्पायरेशन घटना चाहते हैं, लंग्स के अंदर हमारा एयर आए, तो हम इंस्पायरेशन में हमारे लंग्स के अंदर प्रेशर लेस होना चाहिए। इंटरपल्मोनरी प्रेशर घटेगा, जब इंटरपल्मोनरी प्रेशर जब घटेगा और इसी की वजह से जो प्रेशर होगा वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर से जब कम हो जाएगा, और जब एटमॉस्फेरिक प्रेशर से जब कम हो जाएगा तो हम कहेंगे लंग्स के अंदर हमारे एयर इंटर कर गया। इस घटना को हम क्या कहते हैं, इंस्पायरेशन कहते हैं। अब हम एक्सपायरेशन बताते हैं आपको। यहाँ जो घटना स्टार्ट हो रहा है इंस्पायरेशन स्टार्ट हो जाएगा। एक्सपायरेशन, एक्सपायरेशन किसे कहते हैं? एक्सपायरेशन में जो डायफ्राम होगा और जो इंटरनल इंटरकॉस्टल मसल्स जो इंस्पायरेशन में कॉन्टेक्ट किए थे वो अब एक्सपायरेशन में क्या होगा, रिलैक्स अपनी अवस्था में आएंगे। डायफ्राम और इंटरनल इंटरकॉस्टल मसल्स रिलैक्स होंगे। जब ये रिलैक्स होंगे तो उसी समय डायफ्राम और स्टर्नम भी अपनी नॉर्मल पोजीशन में आना स्टार्ट हो जाएगा। जब नॉर्मल पोजीशन में आना स्टार्ट हो जाएगा हम कहेंगे थोरेकिक वॉल्यूम भी घट गया। और जब थोरेकिक वॉल्यूम हमें घट गया तो हम कहेंगे कि पल्मोनरी वॉल्यूम भी घट गया, क्योंकि जब तक थोरेकिक वॉल्यूम में चेंज नहीं करेंगे तब तक पल्मोनरी वॉल्यूम में हमें चेंज नहीं दिखेगा। इसका मतलब ये हो गया कि इसका रिजल्ट ये हो गया कि अगर पल्मोनरी वॉल्यूम, अगर यदि इंटरपल्मोनरी प्रेशर हम बढ़ाएंगे, इंटरपल्मोनरी प्रेशर जब बढ़ेगा इसी की वजह से जो प्रेशर होगा वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर से थोड़ा सा स्लाइटली एबव हो जाएगा। जो प्रेशर होगा एटमॉस्फेरिक प्रेशर जब ज़्यादा होगा तो क्या होगा, जो लंग्स के लंग्स से जो एयर होगा वो बाहर तरफ निकल जाएगा। हमारा मेन कॉन्सेप्ट ये है एक्सपायरेशन, इस घटना को हम एक्सपायरेशन कहते हैं। हमारा मेन कॉन्सेप्ट ये होता है एक्सपायरेशन, क्योंकि हमें अंदर प्रेशर ज़्यादा रखना है लंग्स के अंदर और एटमॉस्फेयर में प्रेशर कम रखना है, क्योंकि गैस का जो ट्रांसफ़र होगा हायर प्रेशर से लो प्रेशर तरफ होगा। जब लंग्स के अंदर प्रेशर ज़्यादा होगा, एटमॉस्फेयर प्रेशर कम होगा, तो लंग्स से एयर निकल करके बाहर एटमॉस्फेयर में चला जाएगा। वही लिखा है कि जब प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर से स्लाइटली ज़्यादा होगा, एटमॉस्फेयर में प्रेशर कम होगा और लंग्स के अंदर हमारे प्रेशर ज़्यादा होगा, तो लंग्स से जो एयर होगा वो बाहर तरफ निकल जाएगा। इस घटना को हम क्या कहते हैं, एक्सपायरेशन कहते हैं। और ख़ास बात ये होता है ह्यूमन के अंदर इतना ज़्यादा क्षमता होता है कि वो इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन के स्ट्रेंथ को बढ़ा भी सकते हैं। कैसे? एडिशनल मसल्स की सहायता से, एडिशनल मसल्स ऑफ एब्डोमेन की सहायता से हम इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन का जो स्ट्रेंथ बढ़ा सकते हैं। और एक हेल्थी एक हेल्थी ह्यूमन की हम बात करें, वो 12 से 16 टाइम पर मिनट ब्रीथ करता है। एक मिनट में 12 से 16 बार ब्रीथ ब्रीथ करता है, सांस लेता है। यदि Breathing मूवमेंट हम एस्टिमेट करना चाहते हैं एक इंस्ट्रूमेंट द्वारा, Breathing मूवमेंट को हम एस्टिमेट कर सकते हैं। एक इंस्ट्रूमेंट होगा, उस इंस्ट्रूमेंट का नाम होता है स्पायरोमीटर। और स्पायरोमीटर द्वारा हमें पता लगाया जा सकते हैं कि Breathing मूवमेंट के दौरान वॉल्यूम ऑफ एयर कितना इन्वॉल्व हुआ, हम इसका पता लगा सकते हैं। और स्पायरोमीटर की सहायता से हम clinical assessment of pulmonary function, spirometer की सहायता से हम बीमारियों को पता लगा सकते हैं। क्लिनिकल असेसमेंट में क्या होता है, हम बीमारियों को पता लगाया जा सकते हैं। रेस्पिरेटरी वॉल्यूम एंड कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नीट के लिए। टाइडल वॉल्यूम इसमें पढ़ेंगे। टाइडल वॉल्यूम कैसे कहते हैं? टाइडल वॉल्यूम जो होते हैं, वॉल्यूम ऑफ एयर इंस्पायर अथवा यहाँ पर और लिखा है और expire during the normal respiration. जिससे हमने नॉर्मल सांस लिया, एक बार जैसे हमने नॉर्मल सांस ले रहे हैं, इस जब हम नॉर्मल रेस्पिरेशन करते हैं उसके दौरान जो एयर का वॉल्यूम हमारे लंग्स के अंदर इंटर करता है उसे हम क्या कहते हैं, टाइडल वॉल्यूम कहते हैं। या दूसरा डिफिनीशन हो जाएगा, यहाँ पर लिखा अथवा और, अथवा ये लिखा है यदि हम नॉर्मल रेस्पिरेशन जब करते हैं उसके दौरान वॉल्यूम ऑफ एयर कितना हम एक्सपायर करते हैं, बाहर निकालते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, टाइडल वॉल्यूम। या नॉर्मल हम इंस्पायर करें या नॉर्मली हम एक्सपायर करें, उसे हम क्या कहते हैं, टाइडल वॉल्यूम कहते हैं। टाइडल वॉल्यूम के जो वैल्यू कितना होता है, 500 एम एल होता है। यदि कोई सा भी व्यक्ति हो वो 12 से 16 बार सांस लेता है, 12 से 16 टाइम सांस लेता है एक मिनट में। यदि हम 12 का मल्टीप्लाई 500 से करें तो 6000 आएगा। यदि हम 16 का मल्टीप्लाई 500 में करें तो 8000 आएगा। तो ये लिखा है कि हेल्थी मैन कैन इंस्पायर अथवा एक्सपायर अप्रॉक्सीमेटली 6000 से लेकर के 8000 एम एल एयर पर मिनट। यदि आपसे पर मिनट पूछा जाए, टाइडल वॉल्यूम यदि पर मिनट पूछा जाए तो 6000 से 8000 एम एल होता है, या 6 लीटर से 8 लीटर एयर जो इंस्पायर या एक्सपायर करते हैं पर मिनट टाइडल वॉल्यूम का 6000 से 8000 एम एल या 6 लीटर से या 8 लीटर होता है। अब inspiratory reserve volume, inspiratory reserve volume additional volume of air, इसका कहने का मतलब टाइडल वॉल्यूम तो हमने लिया ही लिया है, additional volume of air tidal volume आपने छोड़ दिए, एडिशनल वॉल्यूम ऑफ एयर ये कह रहा है कि टाइडल वॉल्यूम छोड़ करके person can inspire by the forceful inspiration. हम एब्डोमेन की सहायता से हम फोर्सफुली कितना तेज़ी से सांस हम ले रहे हैं उसे हम क्या कहते हैं, इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम होता है। इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम का जो वैल्यू होता है 2500 से 3000 एम एल होता है। Expiratory reserve volume, expiratory reserve volume थोड़ा सा अंतर होता है। एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम जिस तरह इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम उसी तरह होता है, लेकिन इसमें थोड़ा सा अंतर होता है। इसमें भी यही कह रहा है एडिशनल वॉल्यूम ऑफ एयर, मतलब टाइडल वॉल्यूम आप छोड़ दीजिए, उसके अलावा person can expire by the forceful expiration, आप बहुत तेज़ी से सांस कितना निकाल सकते हैं अपने लंग्स के द्वारा। जब आप बहुत तेज़ी से लंग्स के द्वारा कितना एयर निकाल सकते हैं उसे हम कहते हैं expiratory reserve volume. Expiratory reserve volume का जो वैल्यू होता है 1000 से लेकर के 1100 एम एल होता है।
काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, नीट में कई बार क्वेश्चन पूछे हैं रेजिडुअल वॉल्यूम, काफ़ी ज़्यादा, सबसे ज़्यादा रेजिडुअल वॉल्यूम पूछा जाता है। रेजिडुअल वॉल्यूम किसे कहते हैं? आप फोर्सफुल एक्सपायरेशन करिए, बहुत तेज़ी से आप सांस बाहर निकालिए, बहुत तेज़ी से आप एयर बाहर निकालिए, सांस नहीं निकालना है बहुत तेज़ी क्योंकि आप मर जाएंगे। फोर्सफुल एक्सपायरेशन, बहुत तेज़ी से आप लंग्स द्वारा एयर निकालिए बाहर। The volume of air remaining in the lungs, इसके बाद जो लंग्स के अंदर जो एयर बचा होगा उसी को हम क्या कहते हैं, रेजिडुअल वॉल्यूम। आप बहुत तेज़ी से एयर निकालिए बाहर और इसके बाद जो लंग्स के अंदर एयर बचा होगा उसे हम रेजिडुअल वॉल्यूम कहते हैं। और रेजिडुअल वॉल्यूम के जो वैल्यू होता है ग्यारह सौ से ले बारह सौ एम एल होता है। अब रेस्पिरेटरी वॉल्यूम, यदि हम रेस्पिरेटरी वॉल्यूम में एडअप करें तो हमें पल्मोनरी कैपेसिटी मिलता है। और पल्मोनरी कैपेसिटी जो होता है वो क्लिनिकल डायग्नोसिस में यूज होता है, मतलब बीमारियों का हम पता लगा सकते हैं इससे। कैसे? Inspiratory capacity, inspiratory capacity, capacity किसे कहते हैं? Total volume of air a person can inspire after the normal expiration. आप नॉर्मल तरीके से आप एक्सपायर करिए, एक्सपायरेशन करिए, मतलब नॉर्मल तरीके से आप एयर को बाहर निकालिए। फिर टोटल वॉल्यूम एयर का कितना हम इंस्पायर कर सकते हैं, जिसकी वैल्यू होता है tidal volume plus I R V, उसे हम क्या कहते हैं, इंस्पायरेटरी कैपेसिटी कहते हैं। एक बार फिर से मैं बता रहा हूँ, आप नॉर्मल सांस छोड़िए, नॉर्मल एक्सपायरेशन करिए तो टाइडल वॉल्यूम गया, टाइडल वॉल्यूम जो एयर छोड़ने के बाद टोटल वॉल्यूम का जो एयर होगा, एयर का जो टोटल वॉल्यूम जितना इस हम इंस्पायर करेंगे उसे हम क्या कहते हैं, इंस्पायरेटरी कैपेसिटी कहते हैं। इंस्पायरेटरी कैपेसिटी की जो वैल्यू होता है tidal volume plus I R V, दोनों मिलाकर हम इंस्पायरेटरी कैपेसिटी कहते हैं। और एक्सपायरेटरी कैपेसिटी किसे कहते हैं? एक्सपायरेटरी कैपेसिटी उसे हम कहते हैं the volume of air a person can inspire after the normal inspiration. कहने का मतलब ये है कि आप नॉर्मल इंस्पायरेशन करिए, जब आप नॉर्मल इंस्पायरेशन करेंगे तो टाइडल वॉल्यूम तो अपने आप आ जाएगा। और इसके बाद जो एयर का जो टोटल वॉल्यूम कितना हम बाहर निकाल सकते हैं लंग्स के द्वारा, उसे हम कहते हैं एक्सपायरेटरी कैपेसिटी। और एक्सपायरेटरी कैपेसिटी का जो वैल्यू होता है tidal volume plus E R V, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इसको आप ध्यान से समझिए। और एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम किसे कहते हैं? Sorry, functional residual capacity, F R C. F R C किसे कहते हैं? Volume of air that will remain in the lungs after the normal expiration.
आप जैसे नॉर्मल एक्सपायरेशन करेंगे तो टाइडल वॉल्यूम तो अपने आप निकल जाएगा। अब हम देखें कि लंग्स के अंदर है कितना एयर बचा है, कितना एयर बचा है उसे हम क्या कहते हैं, फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी। और फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी में क्या क्या आते हैं, E R V plus R V, दोनों मिलाकर के एफ आर सी कहते हैं हम। वाइटल कैपेसिटी, वाइटल कैपेसिटी किसे कहते हैं, maximum volume of air a person can breathe in a after a force expiration. Vital capacity दो इसमें डेफिनेशन होगा। एक तो आप क्या करिए, फोर्सफुल एक्सपायरेशन करिए, फिर उसके बाद क्या होगा, फोर्सफुल इंस्पायरेशन करिए, उसे हम कहते हैं वाइटल कैपेसिटी कहते हैं। और देखिए यहाँ पर एक लाइन लिखा है, मैं आपको यहाँ समझाना चाहता हूँ, नहीं तो आप काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज होंगे। यहाँ पर एक लाइन लिखा है, maximum volume of air a person can breathe, इसका मतलब क्या होगा, फोर्सफुल इंस्पायरेशन कह रहा है। इसका समझिए, maximum volume of air a person can breathe, इसका मतलब क्या होगा, फोर्सफुल इंस्पायरेशन कह रहा है। फोर्सफुल इंस्पायरेशन करने के बाद, जैसे यहाँ पर लिखा फोर्सफुल एक्सपायरेशन, फोर्सफुल एक्सपायरेशन करने के बाद हम कितना मैक्सिमम वॉल्यूम का एयर कितना हम ले सकते हैं, उसे हम कहते हैं वाइटल कैपेसिटी। वाइटल कैपेसिटी की जो वैल्यू होगा E R V plus T V plus I R V, या दूसरा डिफिनेशन हो जाएगा वाइटल कैपेसिटी का, maximum volume of air a person can breathe out after a forceful inspiration. आप फोर्सफुल इंस्पायरेशन के बाद फोर्सफुल एक्सपायरेशन कितना करते हैं उसे वाइटल कैपेसिटी कहेंगे। यहाँ पर लिखा है, यहाँ पर एक लाइन लिखा है, इसको आप विशेष समझिए। फिर maximum volume of air a person can breathe, इसका मतलब क्या होगा, फोर्सफुल एक्सपायरेशन, यहाँ ब्रीथ आउट लिखा है। Maximum volume of air a person can breathe out, कितना हम फोर्सफुल एक्सपायरेशन कितना करते हैं, यही लिखा है। मैक्सिमम वॉल्यूम, यही तो लड़के नहीं समझ पाते हैं, स्टूडेंट यही समझने ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है। Maximum volume of air a person can breathe out, इसका मतलब क्या हुआ, फोर्सफुल एक्सपायरेशन। यहाँ पर लिखा है फोर्स इंस्पायरेशन, फोर्सफुल इंस्पायरेशन करने के बाद हम कितना फोर्सफुल एक्सपायरेशन करते हैं उसे हम वाइटल कैपेसिटी कहते हैं। और वाइटल कैपेसिटी तीन चीज़ से मिलकर बना है, E R V plus T V plus I R V. और लंग कैपेसिटी किसे कहते हैं, lung capacity total volume of air accommodate in the lungs at the end of forceful inspiration. आप बहुत तेज़ी से आप सांस लीजिए तो, तो फोर्सफुल इंस्पायरेशन करने के बाद जितना एयर का टोटल वॉल्यूम लंग्स के अंदर धारण किया रहेगा, एकोमोडेट माने धारण किया रहेगा, उसे हम कहते हैं टीएलसी कहते हैं, टोटल लंग कैपेसिटी। और टोटल लंग कैपेसिटी में आएगा R V plus E R V plus T B plus I R V. इसको आप सिंपल तरीके से याद करिए, एक इतना I E R V plus I R V दोनों ए याद कर लीजिए, और टी बी और प्लस आर बी, टोटल चार वैल्यू होगा। या दूसरा डिफिनीशन हो जाएगा टोटल टी एल सी का, vital capacity plus residual volume, दोनों चीज़ से मिलके टी एल सी बनेगा। एक्सचेंज ऑफ गैस में रिस्पायरेशन के टोटल पाँच स्टेप होते हैं, जिसमें से स्टेप नंबर टू और स्टेप नंबर फोर्थ हम एक्सचेंज ऑफ गैस में पढ़ाएंगे। और जो रिस्पायरेशन का जो तीसरा स्टेप होगा वो ट्रांसपोर्ट ऑफ गैस में पढ़ेंगे। जो पांचवा स्टेप होगा वो प्लांट फिजियोलॉजी में हम आपको पढ़ाएंगे। जो रिस्पायरेशन का जो स्टेप नंबर टू है उसमें एल्वियोलाई और ब्लड के बीच में गैस का एक्सचेंज होगा। जो स्टेप नंबर फोर्थ है वो टिश्यू और ब्लड के बीच में गैस का एक्सचेंज होगा। जैसे एल्वियोलाई जो होता है वो प्राइमरी साइट होगा गैस के एक्सचेंज के लिए, स्टेप नंबर टू हो जाएगा एल्वियोलाई और ब्लड के बीच में। और जो दो स्टेप नंबर जो फोर्थ होगा टिश्यू और ब्लड के बीच में गैस का एक्सचेंज होगा। इसका मतलब दो जहाँ गैस का एक्सचेंज हमें देखने में मिलेगा, एक एल्वियोलाई साइड पे और दूसरा टिश्यू साइड पे होगा। ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड इनका जो सिंपल डिफ्यूजन द्वारा गैस का एक्सचेंज होगा। और सिंपल डिफ्यूजन जो होता है मेनली तीन बातों पे डिपेंड करता है। पहला प्रेशर या कंसंट्रेशन ग्रेडियंट हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा सॉल्युबिलिटी ऑफ गैसेज, और तीसरा हो जाएगा थिकनेस ऑफ मेम्ब्रेन। और यही तीनों जो फैक्टर होंगे, चाहे प्रेशर हुआ, चाहे सॉल्युबिलिटी हुआ, चाहे थिकनेस, यही डिफ्यूजन के रेट को काफ़ी ज़्यादा प्रभावित करते हैं। अब हम पढ़ते हैं पार्शियल प्रेशर। सबसे पहले पार्शियल प्रेशर पढ़ने से पहले पार्शियल प्रेशर होता क्या है इसके बारे में हम आपको बताते हैं। पार्शियल प्रेशर जैसे कोई एक कंपार्टमेंट है और इसके अंदर बहुत सारे गैस भरे हैं, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड गैस हो गया, नाइट्रोजन गैस हो गया और ऑक्सीजन गैस हो गया। कहते हैं जो कंपार्टमेंट, ये जो मिक्सचर ऑफ गैस है, इसके द्वारा जो प्रेशर लगता है इस वाल पे, टोटल प्रेशर को हम पी से रिप्रेजेंट कर, पी से रिप्रेजेंट करते हैं। और जैसे कोई इंडिविजुअल गैस है कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस होता है जो वाल पे जो प्रेशर लगा रहा है, इस प्रेशर को रिप्रेजेंट करते हैं partial pressure of carbon dioxide. उसी तरह जो नाइट्रोजन इस दीवार पे जो प्रेशर लगाता है, इस प्रेशर को रिप्रेजेंट करते हैं पार्शियल प्रेशर ऑफ नाइट्रोजन। उसी प्रकार ऑक्सीजन जो है दीवार पे प्रेशर लगा रहा है, उसे पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन को रिप्रेजेंट किया जाता है। कहते हैं जो मिक्सचर ऑफ गैस में से जो एक गैस का कितना प्रेशर कंट्रीब्यूट हो रहा है, कितना प्रेशर इस दीवार पे लग रहा है एक गैस की वजह से, मिक्सचर ऑफ गैस में से एक गैस का जो कितना प्रेशर दीवार पे लग रहा है उसे हम क्या करते हैं, पार्शियल प्रेशर कहते हैं। जैसे जैसे यहाँ पार्शियल प्रेशर के बारे में डिफिनीशन लिखा है, pressure contribute by an individual gas in a mixture of gas is called partial pressure. कहते हैं मिक्सचर ऑफ गैस में से कोई एक गैस का कितना प्रेशर लग रहा है उसी को हम कहते हैं पार्शियल प्रेशर कहते हैं। पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन के लिए पी ओ टू के पी ओ टू के रूप में रिप्रेजेंट किया जाता है, जबकि कार्बन डाइऑक्साइड का पी सी ओ टू के रूप में रिप्रेजेंट किया जाता है। कहते हैं जो पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस होता है इसके दो जहाँ डिफ्यूजन होता है, एक तो एल्वियोलाई साइड होगा और दूसरा क्या होता है टिश्यू साइड होगा। जैसे चार्ट में दिया गया है, दो जहाँ में डिफ्यूजन मिलेगा। और रेस्पिरेटरी जो गैस होगा ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड होगा। और ऑक्सीजन के लिए जो एटमॉस्फेरिक एयर की जो वैल्यू होगा एक सौ उनसठ एम एम एच जी होगा, और कार्बन डाइऑक्साइड के लिए जो एटमॉस्फेरिक एयर का जो वैल्यू होगा पॉइंट थ्री होगा। दो यहाँ हमें डिफ्यूजन देखने मिलेगा, एक तो एल्वियोलाई साइड पे ये जो साइड होगा एल्वियोलाई वाला साइड होगा, और ये जो ये जो साइड होगा हम अपने आप को किनारे शिफ्ट करते हैं, और ये जो साइड होगा एल्वियोलाई का जो साइड होगा एल्वियोलाई का साइड है, और ये जो साइड है टिश्यू का साइड होता है, ये टिश्यू का साइड है। और एल्वियोलाई के साइड में एल्वियोलाई और ब्लड के बीच में गैस का एक्सचेंज होगा, और टिश्यू के साइड में ब्लड और टिश्यू के बीच में गैस का एक्सचेंज होगा। अब ऑक्सीजन के लिए जो एल्वियोलाई में उसकी वैल्यू होता है 104 होगा, और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में ऑक्सीजन का वैल्यू 40 होगा, और ऑक्सीजनेटेड ब्लड में ऑक्सीजन का जो वैल्यू होगा पंचानवे होगा और टिश्यू में 40। उसी प्रकार कार्बन डाइऑक्साइड का एल्वियोलाई में 40 होगा वैल्यू, और जबकि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में क्योंकि गंदगी है यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड वैसे गंदा चीज़ है, कार्बन डाइऑक्साइड गंदगी में ज़्यादा पाया जाएगा, इस तरह दिमाग में आप रखिए। कार्बन डाइऑक्साइड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में 45 हो जाएगा, क्योंकि ऑक्सीजनेटेड ब्लड शुद्ध ब्लड होता है, इसमें 40 पाया जाएगा, और टिश्यू में अशुद्ध ब्लड पाए जाते हैं, इसलिए क्या होता है कार्बन डाइऑक्साइड का मात्रा सबसे ज़्यादा होता है तो 45 हो जाएगा। और जो ग्रेडियंट होगा, ग्रेडियंट मीन्स क्या होगा, गैस का ट्रांसफ़र हाई टू लो होगा। ग्रेडियंट मतलब हाई टू लो। ऑक्सीजन का जब भी डिफ्यूजन होगा वो हमेशा एल्वियोलाई से ब्लड तरफ होगा, एल्वियोलाई से ब्लड तरफ होगा, क्योंकि जो एल्वियोलाई का ऑक्सीजन हो, एल्वियोलाई में जो ऑक्सीजन होगा उसकी वैल्यू 104 होगा, और जबकि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में ऑक्सीजन की जो वैल्यू 40 होगा, इसलिए हाई टू लो होगा। यहाँ से ऑक्सीजन से ऑक्सीजन का जो डिफ्यूजन होगा या ग्रेडियंट होगा एल्वियोलाई से ब्लड तरफ होगा। और दूसरा जो डिफ्यूजन हमें देखने मिलेगा या ग्रेडियंट देखने मिलेगा दूसरा जो ऑक्सीजन का जो डिफ्यूजन होगा वो ब्लड से टिश्यू तरफ होगा, पंचानवे चालीस तरफ होगा। ये जो इस तरह जो दिख रहा है ऊपर जो वैल्यू हमने इंडिकेट किया है गोले के अंदर, वो ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट दिखा रहा है। और जबकि टिश्यू का, टिश्यू के अंदर जो एल्वियोलाई के अंदर एल्वियोलाई ये ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट दिखा रहा है, जबकि कार्बन डाइऑक्साइड की जो ट्रांसपोर्ट होगा, जबकि कार्बन डाइऑक्साइड का जो ट्रांसपोर्ट होगा वो टिश्यू से ब्लड तरफ जाएगा, हमेशा ग्रेडियंट हाई से लो तरफ जाएगा, और जबकि ब्लड से एल्वियोलाई तरफ जाएगा। ये चार जो वैल्यू होगा ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, यही वैल्यू आपको याद करना है, क्योंकि सही बात है कार्बन डाइऑक्साइड एल्वियोलाई में चालीस और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में पैंतालीस और ऑक्सीजनेटेड ब्लड में चालीस और टिश्यू में पैंतालीस होगा, चालीस पैंतालीस चालीस पैंतालीस आपको याद करना है। और जबकि डिफ्यूजन हमेशा हाई से लो होगा और कार्बन डाइऑक्साइड का जो डिफ्यूजन होगा टिश्यू से ब्लड तरफ होगा और ब्लड से एल्वियोलाई तरफ होगा, दो साइड होगा, एक तो टिश्यू से ब्लड और दूसरा क्या होता है ब्लड से एल्वियोलाई, एक कार्बन डाइऑक्साइड का डिफ्यूजन दिखा रहा है। अब चलिए थ्योरी मैं बताता हूँ। यहाँ पर लिखा है कि जो दो साइड होगा डिफ्यूजन के लिए, पहला साइड एल्वियोलाई, दूसरा साइड हो जाएगा टिश्यू। एक क्लियरली डाटा मेंशन किया गया कि जो कंसंट्रेशन ग्रेडियंट होगा वो ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन जो ग्रेडियंट होगा ऑक्सीजन का वो एल्वियोलाई से ब्लड तरफ जाएगा और ब्लड से टिश्यू तरफ जाएगा। ये हमने बताया था, एल्वियोलाई से ब्लड तरफ जाएगा और ब्लड से टिश्यू तरफ जाएगा। सिमिलरली उसी समान सिमिलरली अगर हम देखें ग्रेडियंट, सिमिलरली उसी समान जो कार सिमिलरली उसी समान यदि हम टिश्यू साइड में हम देखें तो अपोजिट डायरेक्शन होगा कार्बन डाइऑक्साइड। सिमिलरली उसी प्रकार हम देखें जबकि कार्बन डाइऑक्साइड की जो ट्रांसपोर्ट होगा वो टिश्यू से ब्लड तरफ जाएगा और ब्लड से एल्वियोलाई तरफ आएगा। यही हमने अभी दिखाया है। जो कार्बन डाइऑक्साइड के जो ट्रांसपोर्ट होगा वो देखिए टिश्यू से टिश्यू से ब्लड तरफ जाएगा और ब्लड से एल्वियोलाई तरफ जाएगा। और जो सॉल्युबिलिटी, सॉल्युबिलिटी की यदि हम बात करें कार्बन डाइऑक्साइड का जो 20 से 25 गुना ज़्यादा सॉल्युबिलिटी होगा ऑक्सीजन की तुलना से, ऑक्सीजन की तुलना में, और जो पर यूनिट डिफरेंस होगा पार्शियल प्रेशर का ऑक्सीजन के कंपेयर में कार्बन डाइऑक्साइड का डिफ्यूजन रेट सबसे ज़्यादा होता है। अब हम थर्ड बात करें थिकनेस ऑफ मेम्ब्रेन में, थिकनेस ऑफ मेम्ब्रेन में डिफ्यूजन मेम्ब्रेन किसे कहते हैं, जो तीनों लेयर होता है, एक स्क्वैमस एपिथेलियम एल्वियोलर वाल का, दूसरा जो ब्लड कैपिलरी का जो एंडोथेलियम होता है और बेसमेंट सबस्टेंस, तीनों लेयर मिला करके हम क्या कहते हैं इसे डिफ्यूजन मेम्ब्रेन कहते हैं। डिफ्यूजन मेम्ब्रेन जो तीन मेजर लेयर से बना होता है, पहला हो जाएगा, पहला हो जाएगा thin squamous epithelium of alveoli और दूसरा हो जाएगा एंडोथेलियम ऑफ एल्वियोलर कैपिलरी और तीसरा हो जाएगा बेसमेंट सबस्टेंस। और जो बेसमेंट सबस्टेंस होगा, और जो बेसमेंट सबस्टेंस होगा compose of thin basement membrane support the squamous epithelium and basement membrane surround the single layer endothelium cell of capillaries in between them. कहते हैं कि जो बेसमेंट जो सबस्टेंस होगा दोनों लेयर के बीच में पाया जाएगा। एक तो स्क्वैमस एपिथेलियम एल्वियोलर वाल का और दूसरा कहता है एंडोथीलियम ऑफ ब्लड कैपिलरीज, उन दोनों के बीच में क्या होगा, बेसमेंट सबस्टेंस पाया जाएगा, दोनों के बीच, बीच में पाया जाएगा, यही लिखा है इंग्लिश में। और जो तीनों लेयर यदि हम मिला के देखें, जो तीनों लेयर चाहे स्क्वैमस एपिथेलियम हो, चाहे ब्लड कैपिलरी एंडोथीलियम हो, चाहे बेसमेंट सब, तीनों मिला करके टोटल थिकनेस यदि हम देखें, जो डिफ्यूजन मेम्ब्रेन का जो थिकनेस होगा लेस देन वन मिलीमीटर होगा। कई बार नीट में क्वेश्चन यहाँ पर पूछे गए हैं। और जितने भी फैक्टर होंगे, जो तीनों हमने फैक्टर पढ़ा है, जितने भी फैक्टर होते हैं वो फेवरेबल होते हैं। ऑक्सीजन का जो डिफ्यूजन एल्वियोलाई से टिश्यू तरफ होगा और कार्बन डाइऑक्साइड का जो डिफ्यूजन होगा वो टिश्यू से एल्वियोलाई तरफ होगा। यहाँ पर जो स्ट्रक्चर दिया गया है, यहाँ पर स्ट्रक्चर में हम नज़र डालें एक बार, क्योंकि जो ऑक्सीजन का देखिए ये एल्वियोलाई है, ये जो एल, ये तो एल्वियोलर कैपिलरी, कैपिलरी है, जो ऑक्सीजन का जो डिफ्यूजन होगा, ऑक्सीजन का डिफ्यूजन हमेशा क्या होगा, एल्वियोलाई से क्या होगा, ब्लड तरफ जाएगा। और जबकि कार्बन डाइऑक्साइड के जो डिफ्यूजन होगा वो हमेशा एक कार्बन डाइऑक्साइड के जो डिफ्यूजन होगा वो ब्लड से एल्वियोलाई तरफ जाएगा। यहाँ पर स्ट्रक्चर पे हम नज़र डालें, क्यों जो स्ट्रक्चर दिया गया है यहाँ पर आपको नेमिंग करवाया जाएगा। एक स्ट्रक्चर हम आपको ऐसे और बना रहा हूँ, थोड़ा आप ध्यान से स्ट्रक्चर इस, यदि इसको देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा इसका स्ट्रक्चर और दोनों में क्या अंतर है। थोड़ा सा हम स्ट्रक्चर को ड्रा करता हूँ, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसे ये क्या होगा, हमारा लंग्स हो गया, ये लंग्स हो गया, और लंग्स से क्या होगा, और लंग्स से ऐसे ये हमारा लंग्स हो गया। स्ट्रक्चर हमें ये रिलेट करा रहा हूँ, काफ़ी ज़्यादा आपको इंपॉर्टेंट है। और ये क्या होगा, ब्लड कैपिलरी हो जाएगा, ब्लड कैपिलरी इसमें ब्लड ऐसे भरे हैं, और यहाँ पर कहता है सेल या टिश्यू होगा, या टिश्यू या सेल है। ये क्या होता है, लंग्स हो गया, और ये क्या होता है, ब्लड वेसल्स या, और इसके अंदर जो ब्लड भरे हैं, और ये क्या होगा, टिश्यू हो गया। यहाँ पर ध्यान से आपको समझना है, जो ऑक्सीजन होगा, क्योंकि जो गैस का डिफ्यूजन ऐसे एटमॉस्फेयर से ऑक्सीजन आएगा, ऑक्सीजन ऐसे आएगा, ऑक्सीजन ऐसे आएगा, फिर ऑक्सीजन इस तरह आएगा लंग्स में जो एल्वियोलाई है यहाँ पर आएगा, फिर यहाँ पर डिफ्यूजन होगा, डिफ्यूज होकर के ब्लड में आएगा और ब्लड से क्या कहते हैं टिश्यू में जाएगा। फिर इसके बाद क्या होगा, ये जो हमने ट्रांसपोर्ट दिखाया है ये ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट दिख रहा है। और इसके बाद क्या होगा, सेल ने ऑक्सीजन के यूज कर दिया, फिर इसके बदले में टिश्यू ने क्या होगा, ऑक्सीजन उत्पन्न किया, कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न उत्पन्न किया। अब यही कार्बन डाइऑक्साइड डिफ्यूज होकर ब्लड में जाएगा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, फिर इसके बाद एल्वियोलाई में जाएगा, एल्वियोलाई होते हुए ऐसे एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर निकल जाएगा। ये जो डिफ्यूजन यहाँ पर दिखा रहे हैं हम, कार्बन डाइऑक्साइड का डिफ्यूजन दिखा रहे हैं। यही स्ट्रक्चर को रिलेट करवा रहा हूँ मैं इससे। यहाँ जो स्ट्रक्चर बना है यहाँ पर देखिए, जो यहाँ पर इंस्पायर हो रहा है एयर एल्वियोलर एल्वियोलर कैविटी में, एल्वियोलर जो एयर होता है उसमें पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन एक सौ चार एम एम एच जी होगा और partial pressure of carbon dioxide चालीस एम एम एच जी होगा। ऑक्सीजन ऐसे आएगा, ऑक्सीजन यहाँ से होते हुए सिस्टमेटिक सिस्टेमिक आर्टरी में आएगा, फिर इसके बाद क्या हुआ, टिश्यू के पास जाएगा, फिर टिश्यू, फिर इसके बाद यहाँ हुआ, देखिए जहाँ पर ऑक्सीजन होगा क्योंकि पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन ज़्यादा होगा वहाँ पर पार्शियल प्रेशर कार्बन डाइऑक्साइड हमेशा कम होगा। यहाँ पर देखिए पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन ज़्यादा है और partial pressure of carbon dioxide कम है। फिर यहाँ पर देखिए ब्लड में दोनों होगा, अगर ऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा तो उसमें ऑक्सीजन ज़्यादा मात्रा में होगा और गंदगी कार्बन डाइऑक्साइड कम होगा। यदि ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है तो उसमें गंदगी ज़्यादा होगा, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होगा और ऑक्सीजन कम होगा। यहाँ पर देखें, अब यहाँ पर देखिए कार्बन, क्योंकि गंदा ब्लड है, क्योंकि पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन कम होगा और पार्शियल प्रेशर कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होगा। फिर इसके बाद यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड इस तरह होते हुए ऐसे बाहर निकल जाएगा, एक्सपायर हो जाएगा एयर। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फिगर सर्विस का नेमिंग आपकी नीट में पूछना है, क्योंकि जो रेस्पिरेशन में टोटल पाँच स्टेप होते हैं, जो हमने दूसरा पहला स्टेप पढ़ लिया, दूसरा स्टेप, चौथा स्टेप, अब बचा हमारा तीसरा स्टेप और पांचवा स्टेप। जो तीसरा स्टेप होगा हम ट्रांसपोर्ट ऑफ गैस में पढ़ेंगे। रेस्पिरेशन जो तीसरा स्टेप होगा ट्रांसपोर्ट ऑफ गैस में पढ़ेंगे। जो पांचवा स्टेप होगा हम प्लांट फिजियोलॉजी में पढ़ेंगे। ब्लड ट्रांसपोर्ट ऑफ gases हमेशा ब्लड के द्वारा ही होता है। ब्लड एक ऐसा मीडियम होता है जो गैस का ट्रांसपोर्ट करता है। ब्लड एक ऐसा मीडियम होता है जो गैस का ट्रांसपोर्ट करता है, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड गैस। और जिसमें से सत्तानवे परसेंट जो ऑक्सीजन होगा वो आरबीसी के थ्रू ट्रांसपोर्ट होगा। जो ब्लड के अंदर जो आरबीसी होगा सत्तानवे परसेंट ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट उसी के थ्रू होता है, सत्तानवे परसेंट। और जबकि तीन परसेंट जो ऑक्सीजन होगा, तीन परसेंट जो ऑक्सीजन होगा वो प्लाज्मा में डिजॉल्व स्टेट में ट्रांसफ़र होता है। अब हम कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें, कार्बन डाइऑक्साइड 20 से 25 परसेंट जो कार्बन डाइऑक्साइड होगा वो आरबीसी के द्वारा ट्रांसपोर्ट होता है, और जबकि सत्तर परसेंट जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है बाइकार्बोनेट के रूप में ट्रांसपोर्ट किया कर दिया जाता है। और जो सात परसेंट जो कार्बन डाइऑक्साइड होगा वो प्लाज्मा में डिजॉल्व स्टेट द्वारा ट्रांसपोर्ट कर दिया जाएगा। कार्बन डाइऑक्साइड का तीन तरीके से ट्रांसपोर्ट होता है, जबकि ऑक्सीजन का दो तरीके से होता है। अब हम पढ़ते हैं ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट किस तरह होता है। ऑक्सीजन का जो ट्रांसपोर्ट होगा तो जैसे ब्लड ही होता है सबको देखिए, कोई भी गैस होगा, ऑक्सीजन हो चाहे कार्बन डाइऑक्साइड, ब्लड एक ऐसा मीडियम होता है जो क्या करता है, यदि ऑक्सीजन है उसको एल्वियोलाई से टिश्यू तक लेके जाएगा ब्लड के माध्यम। ब्लड एक ऐसा माध्यम होता है जो ऑक्सीजन को टिश्यू एल्वियोलाई से लेके टिश्यू तक लेके जाएगा। यदि कार्बन डाइऑक्साइड है तो ब्लड एक ऐसा माध्यम होता है जो टिश्यू से एल्वियोलाई तक लेके आता है। यहाँ पर हम पढ़ेंगे transport of oxygen. Transport of oxygen में जैसे आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन, जैसे ये मान लीजिए आरबीसी स्ट्रक्चर है, आरबीसी जैसे कपड़े की जो थैला मान लेते हैं हम, एक कपड़े का थैला हम बना लेते हैं छोटा सा, इसे आरबीसी मान लेते हैं। इस आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन नाम का ऐसे चूरन पाया जाता है, हीमोग्लोबिन नाम का ऐसे चूरन पाया जाता है। फिर कहीं भी अगर यदि आप इसको पानी में उठा कर रखेंगे, कपड़े की जो थैला यदि हम पानी में उठा रखते हैं, पूरा कपड़ा हमारा लाल कलर हो जाएगा, क्योंकि इसमें आयरन जो होता है लाल कलर होता है, चूरन इसमें पाए जाएंगे। बस यही हमारे सिस्टम ही होगा। ब्लड मान ले हम पानी मान लेते हैं, पानी को हम ब्लड मान लेते हैं, और जो आरबीसी जो कपड़े के जो थैला हमने बनाया वो आरबीसी है, और जो हमने चूरन बताया वो हीमोग्लोबिन है। तो उठा के जैसे ब्लड में रखेंगे तो ब्लड इसलिए हमारा लाल कलर होता है, यही कारण होता है। जो आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन पाया जाता है, और हीमोग्लोबिन जो होता है red colour iron current iron containing pigment होता है। हीमोग्लोबिन जब ऑक्सीजन के साथ, हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ जब बाइंड करता है वो रिवर्सिबल मैनर में बाइंड करता है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रिवर्सिबल मैनर में बाइंड करता है जो ऑक्सी हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन होता है। कहते हैं जो प्रत्येक हीमो प्रत्येक जो एक हीमोग्लोबिन जो मालिक्यूल होगा वो मैक्सिमम ऑक्सीजन के चार मालिक्यूल के साथ बाइंड कर सकता है। और जो हीमोग्लोबिन और जो ऑक्सीजन जो इनका जो बाइंडिंग होगा मुख्य रूप से रिलेट कर दिया जाएगा पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन के द्वारा। और जब पार्शियल प्रेशर जब बाइंडिंग हिम ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन के बीच में जब बाइंडिंग हुआ तो उस समय इसका जो मेजर फैक्टर जो होगा अफेक्ट डालेगा partial pressure of carbon dioxide होगा और हाइड्रोजन आयन होगा और टेम्परेचर होगा। तीन ही जो फैक्टर होते हैं जो बाइंडिंग में काफ़ी ज़्यादा प्रभावित करते हैं या इंटरफेयर करते हैं। भाई सही बात है, क्योंकि हम आपको एक कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूँ। जैसे हीमोग्लोबिन को हम मान लेते हैं मम्मी, हीमोग्लोबिन को हम मम्मी मान लेते हैं, और ऑक्सीजन को हम क्या मान लेते हैं, छोटा बेटा, और कार्बन डाइऑक्साइड को बड़ा बेटा। जब छोटा बेटा मम्मी की गोद में बैठेगा तो जलन किसको हो रहा है, बड़े बेटे को हो रहा है। जब बड़ा बेटा मम्मी की गोद में बैठेगा तो छोटा बच्चा दुश्मन इसका होगा। यही ये कॉन्सेप्ट हमें थ्योरी दिमाग में रखना है। जब हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ बाइंड करेगा तो इसमें इसका दुश्मन होगा carbon dioxide, hydrogen and temperature. और जब हीमोग्लोबिन कार्बन डाइऑक्साइड बड़े बेटे के साथ, मम्मी हीमोग्लोबिन नाम की जो मम्मी होगा, हीमो कार्बन डाइऑक्साइड बड़े बेटे के साथ जब जुड़ेगी, अपनी गोद में बैठाएगी, तो उस समय इसका जो दुश्मन होगा, जो छोटा भाई होगा, पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन होगा। बस यही हमें कॉन्सेप्ट सीखना है, वही हमने कॉन्सेप्ट आपको बताया है। यहाँ पर क्या है लिखा है, यदि हम percentage saturation haemoglobin with oxygen का प्लाट हम करें पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन के रिस्पेक्ट में, तो हमें सिग्माइड कर्व प्राप्त होता है। और जो सिग्माइड जो कर्व होगा, ये सिग्माइड कर्व है, और ये जो सिग्माइड कर्व है वाई एक्सिस में क्या होगा, ये वाई एक्सिस है, वाई एक्सिस में percentage saturation of haemoglobin with oxygen, और जबकि एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस में हो जाएगा, ये एक्स एक्सिस है, और एक्स एक्सिस में हो जाएगा पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन होगा। उनके बीच जो कर्व हमें प्राप्त होता है सिग्माइड कर्व प्राप्त होता है। और सिग्माइड कर्व कैसा शेप होता है, एस शेप होता है। काफ़ी ज़्यादा नीट में क्वेश्चन पूछा गया है। जो कर्व हमें प्राप्त होता है, इस कर्व को हम क्या कहते हैं, ऑक्सीजन डिसोसिएशन जो कर्व कहते हैं। जो हमें कर्व प्राप्त, जो ये ऑक्सीजन जो डिसोसिएशन जो कर्व होता है, ये हमें ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन की जो बाइंडिंग हो रहा है, इसके फैक्टर का क्या प्रभाव के बारे में हमें पता लगाया जा सकता है कि partial pressure of carbon dioxide का क्या प्रभाव डालता है, हाइड्रोजन आयन का क्या प्रभाव डालता है और टेम्परेचर का क्या प्रभाव डालता है। इस ग्राफ से हमें ये पता चलता है। सही बात है, क्योंकि ये हीमोग्लोबिन नाम की जो मम्मी ऑक्सीजन जो छोटा बेटा जब अपनी गोद में बैठाएगा तो उसका दुश्मन होगा बड़ा भाई। तो बड़ा भाई कौन है, partial pressure of carbon dioxide होगा, हाइड्रोजन आयन होगा और टेम्परेचर होगा। अब हम एल्वियोलाई साइड में अगर देखें, यदि हम एल्वियोलाई साइड में हम देखें, एल्वियोलाई साइड में पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन ज़्यादा होता है, एक सौ चार एम एम एच जी होगा, जबकि partial pressure of carbon dioxide low होता है। और जब partial pressure of carbon dioxide low होगा तो हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन भी लो होगा और टेम्परेचर भी लो होगा। और जब टेम्परेचर लो होगा तो हम कह रहे हैं कि जब हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन जहाँ पर लो होता है और वहाँ पर इस पीएच ज़्यादा होगा, क्योंकि हाइड्रोजन आयन और पीएच दोनों इन्वर्स रिलेशन होगा। अगर हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन कम होगा और पीएच ज़्यादा होगा, तो ये सब क्या, ये सब होते हैं favourable for the formation of oxyhaemoglobin. ये सब जितने भी फैक्टर होते हैं, यदि हाई ऑक्सीजन होगा पार्शियल प्रेशर और जबकि low carbon dioxide partial pressure होगा, लेसर हाइड्रोजन आयन होगा, लोअर टेम्परेचर होगा और पीएच हायर होगा, तो क्या होगा, ऑक्सी हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन के लिए फैक्टर ये फेवरेबल होंगे। और जबकि टिश्यू साइड में यदि हम देखें, यदि हम टिश्यू साइड में हम देखें, इन सब का पूरा उल्टा हो जाता है। टिश्यू साइड में क्या होगा, ऑक्सीजन लो हो गया, क्योंकि अब यहाँ पर छोटा बेटा मम्मी गोद में नहीं बैठेगा। बस ये दिमाग को रखिए, टिश्यू साइड में छोटा बट जो ऑक्सीजन मतलब नाम का जो छोटा बेटा होता है, हीमोग्लोबिन नाम की मम्मी की गोद में नहीं बैठेगा। टिश्यू साइड में बड़ा बेटा मम्मी की गोद में बैठेगा, तो उस समय इसका दुश्मन होगा छोटा भाई। तो टिश्यू साइड में क्या होगा, लो ऑक्सीजन पार्शियल प्रेशर होगा, और जबकि partial pressure of carbon dioxide ज़्यादा होगा। अगर partial pressure of carbon dioxide ज़्यादा हो गया तो क्या होगा, हायर हाई होगा hydrogen ion concentration, higher temperature होगा। यदि हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा तो उस समय क्या होगा, पीएच कम होगा। ये टिश्यू साइड में होगा। और जब टिश्यू साइड में क्या होगा, टिश्यू साइड में क्या होगा, जो ऑक्सीजन मम्मी की गोद में बैठा था, अब यहाँ पर क्या होगा, डिसोसिएशन। अब यही ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन का टिश्यू साइड में क्या होता है, डिसोसिएशन हो जाएगा। जब ये डिसोसिएशन हो गया, ये क्लियरली ये हमें बताता है कि, ये हमें क्लियर करता है कि ऑक्सीजन जो होता है वो हीमोग्लोबिन लंग सरफेस या एल्वियोलाई में जाके जुड़ता है। कहने मतलब जो छोटा बेटा मम्मी की गोद में एल्वियोलाई के एल्वियोलाई में जुड़ जाता है, और जैसे टिश्यू साइड में पहुंचता है तुरंत अपनी मम्मी अपने गोद से छोटे बेटे को उतार देती है टिश्यू साइड में। उस समय क्या होगा, जो बड़ा बेटा है वो अपनी मम्मी की गोद में बैठ जाएगा। वही लिखा है, ऑक्सीजन बाइंड करता है हीमोग्लोबिन से एल्वियोलाई या लंग सरफेस पे, और जबकि टिश्यू साइड में डिसोसिएट कर दिया जाएगा, ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन एक दूसरे से जुदा हो जाते हैं, मम्मी अपनी गोद से बेटे को अपने उतार देता है। और उसी प्रकार हम देखते हैं कि एवरी हंड्रेड एम एल, प्रत्येक हंड्रेड एम एल ऑक्सीजनेटेड ब्लड, जिसमें से पाँच एम एल ऑक्सीजन टिश्यू को दे दिया जाएगा under the normal physiologic condition. कहने का मतलब है हंड्रेड एम एल ऑक्सीजनेटेड ब्लड को पाँच एम एल ऑक्सीजन टिश्यू को दे दिया जाएगा नॉर्मल फिजियोलॉजिक कंडीशन के लिए। और हम ये समझते हैं कि हंड्रेड एम एल जो ऑक्सीजन होगा उसमें बीस एम एल जो होता है ऑक्सीजन होता है। हंड्रेड एम एल ऑक्सीजनेटेड ब्लड में बीस एम एल ऑक्सीजन होगा, उसमें से पाँच एम एल जो ऑक्सीजन होगा वो टिश्यू को दे दिया जाएगा नॉर्मल फिजियोलॉजिकल कंडीशन में, कंडीशन के लिए। अब हम पढ़ते हैं transport of gas. Transport of gas में काफ़ी ज़्यादा ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से नीट में क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा आते रहते हैं। Transport of gas, transport of gas में जो 20 से 25 परसेंट जो इसमें देखिए तीन तरीके से कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्ट होगा। कैसे? 20 से 25 परसेंट जो कार्बन डाइऑक्साइड होगा वो हीमो आरबीसी के अंदर जो हीमोग्लोबिन होता है उसके थ्रू ट्रांसपोर्ट होता है। और जब कार्बन डाइऑक्साइड हीमोग्लोबिन से जाके जुड़ता है तो जाके कार्बामिनो हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन होता है। और ये जो कार्बामिनो हीमोग्लोबिन का जो फॉर्मेशन हो रहा है ये बाइंडिंग रिलेट कर दिया जाएगा partial pressure of carbon dioxide से।
और उस समय मेजर, क्योंकि जब हमने यही बताया था क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड बड़ा बेटा है और हीमोग्लोबिन नाम की मम्मी है, जब बड़ा बेटा अपने मम्मी की गोद में बैठेगा उस समय उसका दुश्मन छोटा भाई होगा। यहाँ पर वही लिखा है पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन जो मेजर फैक्टर होगा, उस समय जो छोटा भाई सबसे ज़्यादा इसका दुश्मन होगा कि हीमोग्लोबिन और कार्बन डाइऑक्साइड के बीच में बाइंडिंग सबसे ज़्यादा इफेक्ट डालेगा। Partial pressure of oxygen major factor होता है जो बाइंडिंग हीमोग्लोबिन और ऑक्सीजन, हीमोग्लोबिन और कार्बन डाइऑक्साइड के बीच में बाइंडिंग को सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है। यदि हम टिश्यू साइड में यदि हम देखें, टिश्यू साइड में यदि हम बात करते हैं, टिश्यू साइड में क्या होगा, partial pressure of carbon dioxide ज़्यादा होगा, 45 होगा, जबकि टिश्यू साइड में पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन कम होता है। अब यही कारण है जब टिश्यू साइड में पार्शियल प्रेशर कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होने की वजह से पार्शियल और जाके हीमोग्लोबिन कार्बन डाइऑक्साइड साथ बाइंड कर जाता है, हीमोग्लोबिन जाके कार्बन डाइऑक्साइड से बाइंड कर जाता है। और जबकि एल्वियोलाई साइड में यदि हम देखें, एल्वियोलाई साइड में छोटा बेटा मम्मी की गोद में बैठेगा, मतलब ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन साथ बाइंड करता है। क्यों? क्योंकि जो होती है एल्वियोलाई साइड में पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का ज़्यादा होता है और पार्शियल प्रेशर कार्बन डाइऑक्साइड का लो होता है। और यही कारण है कि टिश्यू एल्वियोलाई साइड आते ही जो कार्बामिनो हीमोग्लोबिन का क्या होता है, डिसोसिएशन स्टार्ट हो जाता है। यही कारण है कि एल्वियोलाई साइड आते ही कार्बन डाइऑक्साइड मम्मी की गोद से अलग हो जाता है। यही कारण होता है कार्बन कार्बामिनो हीमोग्लोबिन जो होता है उसका डिसोसिएशन हो जाता है एल्वियोलाई के साइड में, और एल्वियोलाई साइड में यदि कार्बन डाइऑक्साइड का डिसोसिएशन होगा, अब वही कार्बन डाइऑक्साइड एल्वियोलाई के पास पहुंच जाएंगे तो रेस्पिरेशन में एक्सपायरेशन स्टेप द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड को हम अपनी बॉडी से बाहर निकाल देते हैं। वही लिखा है कि कार्बन डाइऑक्साइड हीमोग्लोबिन से जब बाइंड करेगा टिश्यू साइड पे और जाके एल्वियोलाई में उसे डिलीवरी कर दिया जाएगा। और आरबीसी के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में एक एंजाइम पाया जाता है जिसका नाम कार्बोनिक एनहाइड्रेज होता है, और यही कार्बोनिक एनहाइड्रेज स्मॉल क्वांटिटी में प्लाज्मा में पाया जाता है। और कार्बोनिक जो एनहाइड्रेज जो एंजाइम होता है ये क्या करता है, carbon dioxide plus water, carbon dioxide plus water carbonic anhydrase के प्रेजेंट में कार्बोनिक एसिड में चेंज होगा H two C O three. अब यही H two C O three carbonic anhydrase enzyme को उपस्थित में बाइकार्बोनेट और हाइड्रोजन आयन में चेंज हो जाएगा। और यही जो बाइकार्बोनेट के रूप में सत्तर परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्ट, सत्तर परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड का जो ट्रांसपोर्ट होगा बाइकार्बोनेट के रूप में होता है। अब यही लिखा है कि टिश्यू, टिश्यू साइड में, टिश्यू साइड में क्या होगा, पार्शियल प्रेशर कार्बन डाइऑक्साइड का ज़्यादा होगा, वही हमने बता रहा हूँ बार बार। टिश्यू साइड में क्या होगा, बड़ा बेटा कार्बन डाइऑक्साइड होगा, हीमोग्लोबिन मम्मी के गोद में जाके बैठ जाएगा।
और टिश्यू साइड में वही लिखा है, टिश्यू साइड में पार्शियल प्रेशर कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होता है due to the catabolism. Catabolism की वजह से टिश्यू साइड में कार्बन डाइऑक्साइड का पार्शियल प्रेशर ज़्यादा होता है और यही कारण होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड ब्लड में चले जाते हैं आरबीसी और प्लाज्मा में, और जाके कार्बन डाइऑक्साइड जब आरबीसी और प्लाज्मा में जब कार्बन डाइऑक्साइड जाएंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर दोनों आपस में रिएक्शन करके बाइकार्बोनेट बनाएंगे और हाइड्रोजन आयन बनाएंगे। अब जबकि एल्वियोलाई की साइड में दी हम देखें, एल्वियोलाई की साइड में partial pressure of carbon dioxide low होता है और ये रिएक्शन होगा तुरंत अपोजिट डायरेक्शन में चला जाएगा। यहाँ पर जो रिएक्शन होता है ये अपोजिट डायरेक्शन में चलना स्टार्ट हो जाता है। एल्वियोलाई साइड में क्या रिएक्शन अपोजिट डायरेक्शन में हो जाएगा, रिएक्शन ये रिवर्स हो जाएगा। अब यही बाइकार्बोनेट जो ion plus hydrogen ion change हो जाएगा H two C O three में, फिर H two C O three change हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर में चेंज हो जाएगा। एल्वियोलाई साइड में कार्बन डाइऑक्साइड वाटर एक दूसरे से अलग हो, अलग हो जाएंगे। यही लिखा है एल्वियोलाई साइड में partial pressure of carbon dioxide low होता है, reaction proceed the opposite direction चला जाएगा और फॉर्मेशन हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बन जाएंगे। और यही कारण है कि कार्बन डाइऑक्साइड को बाइकार्बोनेट, बाई कार्बन डाइऑक्साइड को टिश्यू साइड से बाइकार्बोनेट के रूप में ट्रैप होता है और एल्वियोलाई में जाकर रिलीज कर दिया जाएगा। अभी हमने ये भी बताया था कि टिश्यू में बाइकार्बोनेट के रूप में यही हमने दिखा रहा है स्ट्रक्चर। यहाँ पर देखिए टिश्यू साइड में क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड बाइकार्बोनेट के रूप में ट्रैप हो रहा है, फिर कार्बोनिक एसिड में चेंज होगा H two C O three, alveoli side में कार्बन डाइऑक्साइड वाटर एक दूसरे से अलग हो जाएंगे। यही लिखा है थ्योरी में, यही लिखा है कि एल्वियोलाई साइड में क्या, यहाँ पर लिखा है कार्बन डाइऑक्साइड बाइकार्बोनेट के रूप में ट्रैप कर जाएंगे टिश्यू लेवल पे और इनको एल्वियोलाई में पहुंचा दिया जाएगा और वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड को रेस्पिरेशन प्रोसेस, रेस्पिरेशन के एक्सपायरेशन स्टेप द्वारा बाहर निकाल दिया जाएगा। कहते हैं कि जो every hundred M L deoxygenated जो ब्लड होगा, चार एम एल जो कार्बन डाइऑक्साइड एल्वियोलाई को दे दिया जाता है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट NEET में कई बार पूछा गया है कि hundred M L oxygenated blood चार M L carbon dioxide alveoli को डिलीवर कर दिया जाएगा। Regulation of respiration, regulation of respiration में ह्यूमन में एक न्यूरल सिस्टम होता है, स्पेशली हम ह्यूमन की बात करते हैं। ह्यूमन में क्या होता है, न्यूरल सिस्टम की मैकेनिज्म पाया जाता है। न्यूरल सिस्टम की मैकेनिज्म के द्वारा हम रेस्पिरेटरी रिदम को हम क्या करते हैं, मेंटेन और मॉडरेट, मॉडरेट माने संतुलित, मेंटेन और मॉडरेट या संतुलित भी कर सकते हैं। जैसे हमारे ब्रेन में, हमारे ब्रेन में एक स्पेशल टाइप का रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर पाया जाता है जो मेडुलर रीजन में होता है। और रेस्पिरेटरी रिदम जो सेंटर होगा ये मेनली रिस्पॉन्सिबल होगा रेस्पिरेटरी रिदम को रेगुलेट करता है। एक अनदर जो सेंटर होगा हमारे ब्रेन के पॉन्स रीजन में पाया जाता है, ब्रेन के पॉन्स रीजन में पाया जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, न्यूमोटॉक्सिक सेंटर कहते हैं। न्यूमोटॉक्सिक सेंटर का काम ये होता है जो रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर होता है उनके फंक्शन को मॉडरेट करता है।
खास बात यह होता है रेस्पिरेटरी रिदम जो सेंटर उनके फंक्शन को मॉडरेट करता है पॉन्स। और जब कोई न्यूमोटॉक्सिक सेंटर से न्यूरो न्यूरल सिग्नल जब आता है तब क्या करता है कि जो इंस्पायरेशन का जो ड्यूरेशन होता है उसे रिड्यूस कर देता है। न्यूमोटॉक्सिक सेंटर से जब कोई न्यूरल सिग्नल आता है तो इंस्पायरेशन की ड्यूरेशन को काफ़ी कम कर देता है, जिससे क्या होगा, रेस्पिरेटरी रेट में काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन हमें देखने मिलेगा। कैसे? जैसे अगर कोई व्यक्ति एक मिनट में अगर 12 से 16 बार सांस लेता है, अब वही एक मिनट में व्यक्ति 50 बार सांस लेगा, बहुत तेज़ी से सांस लेगा। सांस लेने से फ़ायदा होगा, जो गंदगी होगा बाहर निकल जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन हमारे बॉडी के अंदर आ जाता है। ये इसका रीजन होता है। और कीमोसेंसिटिव एरिया के बारे में हम बात करते हैं। कीमो जो सेंसिटिव जो एरिया होता है ये रेस्पिरेटरी सेंटर के बगल में पाया जाता है। जो कीमोसेंसिटिव जो एरिया होता है कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन आयन के लिए सबसे ज़्यादा सेंसिटिव होता है। जैसे अगर कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन आयन यदि इनका कंसंट्रेशन बढ़ेगा तो जो कीमोसेंसिटिव जो एरिया होगा तुरंत वो एक्टिवेट हो जाएगा, और जब एक्टिवेट होगा तुरंत सिग्नल भेजेगा रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर के पास, कहेगा मालिक मालिक तुरंत इसको, क्योंकि मालिक रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर है और कीमोसेंसिटिव जो एरिया होगा रिदम सेंटर पास सूचना ले लेके आएगा, कहेगा कि, कि तुरंत तुरंत इसका रेस्पिरेटरी प्रोसेस में इस तरह एडजस्टमेंट करिए ताकि कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन आयन को हम एलिमिनेट कर सकें। और एक दूसरा रिसेप्टर, एक दूसरा रिसेप्टर हम आपको बताते हैं, एओर्टिक आर्च और कैरोटिड आर्टरी। कैरोटिड आर्टरी जो हमारे ब्रेन में ब्लड सप्लाई करता है, एओर्टिक आर्च और कैरोटिड जो आर्टरी होता है, इससे एक रिसेप्टर, यहाँ पे एक रिसेप्टर पाया जाता है। ये जो कैरोटिड आर्च और aortic arch, aortic arch, aortic arch और कैरोटिड आर्टरी में जो रिसेप्टर पाए जाते हैं, ये कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन आयन के अगर कोई सा भी कंसंट्रेशन अगर इनका चेंज होगा तुरंत ये रिसेप्टर एक्टिवेट हो जाएंगे। और जब ये रिसेप्टर तुरंत एक्टिवेट हो जाएंगे तुरंत ये न्यूरल सिग्नल भेजेंगे, रिदम सेंटर पास भेजेंगे और तुरंत उनको रेमेडियल एक्शन, तुरंत तुरंत एक्शन लिया जाएगा ताकि कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन हमारी बॉडी से एलिमिनेट कर दिया जा सके। यदि हम ऑक्सीजन का रोल हम देखें, क्योंकि देखिए हम जब जब रोल हम पढ़ रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड का रोल देख रहे हैं, क्योंकि ऑक्सीजन का जो रोल हो, रोल होता है रेस्पिरेटरी रिदम में इनसिग्निफिकेंट होता है, क्योंकि रेस्पिरेशन के लिए हम ऑक्सीजन का कोई रोल यहाँ पर नहीं होता है। Disorder of respiratory system last topic हमारा चल रहा है, डिसऑर्डर ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम। इसमें हम पढ़ेंगे एम्फाइसीमा। एम्फाइसीमा जो होता है एक डिफ़िकल्ट इन Breathing काजिंग, इसमें सांस लेने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होगा। जब हम सांस लेते हैं तो हुइजिंग, घड़घड़ाहट की आवाज़ आती है। घड़घड़ाहट की जो आवाज़ आने की वजह से इन्फ्लामेशन ऑफ ब्रांकाई और ब्रांकियोल, जो घड़घड़ाहट की जो आवाज़ आ रही है इसका कारण ये होता है सूजन आ जाता है। ब्रांकाई और ब्रांकियोल में क्या होता है, सूजन आ जाता है। एम्फाइसीमा देखिए नीट में कई बार क्वेश्चन, हर साल नहीं एम्फाइसीमा से क्वेश्चन आते ही रहते हैं।
इम्फाइसीमा क्या होता है? क्रॉनिक डिसऑर्डर होता है, काफ़ी लंबे समय के बाद बीमारी होती है। आज हम सिगरेट पीना स्टार्ट करते हैं, तुरंत तुरंत हमें इम्फाइसीमा बीमारी नहीं होगा। हम सिगरेट जब पियेंगे तो पाँच साल दस साल के बाद क्या होगा, हमें इम्फाइसीमा बीमारी स्टार्ट हो जाएगा। क्रॉनिक डिसऑर्डर होगा, बहुत लंबे समय के बाद बीमारी आती है, बीमारी हो जाता है। जब हम सिगरेट पीते जा रहे हैं, बंद नहीं कर रहे हैं, एक दिन सिगरेट हमें पीने लग जाता है, तो यही देखिए इम्फाइसीमा बीमारी हो जाती है सिगरेट पीने वाले को। तो क्या होगा, एल्वियोलर वाल, एल्वियोलर जो वाल होता है वो डैमेज हो जाता है, और एल्वियोलर वाल डैमेज होने की वजह से क्या होता है, रेस्पिरेटरी जो सरफेस होगा काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज हो जाएगा, जो भाई इलास्टिक नेचर होगा वो घट जाएगा। और इम्फाइसीमा का मेजर काज होगा सिगरेट स्मोकिंग। जो सुट्टा मारते हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद है, इम्फाइसीमा बीमारी उनको हो जाएगा, पूरी ज़िंदगी भर झेलेंगे। सिगरेट स्मोकिंग की वजह से इम्फाइसीमा बीमारी होता है। एक लास्ट में हम आपको बीमारी बता रहे हैं O R D, occupational respiratory disorder. अब ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर शॉर्ट फॉर्म में हो जाएगा O R D. O R D जो होती है कुछ इंडस्ट्री में होता है, सर्टेन इंडस्ट्री में होता है, जैसे जहाँ पर स्टोन का पिसाई होती है, स्टोन को तोड़ा जाता है, स्टोन ग्राइंडिंग या स्टोन ब्रेकिंग जहाँ पर होता है, वहाँ पर इतना डस्ट उड़ता है, जहाँ पर स्टोन की पिसाई होती है, पत्थर यहाँ पिसाई होती है और जहाँ पर इसे तोड़ा जाता है, इतना ज़्यादा डस्ट उड़ता है, उसकी डस्ट इतना ज़्यादा उड़ता है तो हमारी बॉडी इन डस्ट को झेल ही नहीं पाते हैं। जब इन डस्ट को झेल ही नहीं पाता है तो क्या होगा, लंबे समय तक यदि एक्सपोजर होता रहेगा तो हमारे लंग्स में क्या होता है, सूजन आ जाता है। सूजन की वजह से क्या होगा, फाइब्रोसिस नाम का बीमारी हो जाता है। फाइब्रोसिस जब हो गया तो क्या होगा, लंग्स क्या होता है, डैमेज हो जाएगा। लंग्स डैमेज हो गया तो आदमी ऊपर चला जाएगा। तो यही कारण है कि ओ आर डी जो डिसऑर्डर होगा, अगर इससे हम बचना चाहते हैं तो आप क्या करते हैं, प्रोटेक्टिव मास्क लगाइए। आप मास्क लगा के पत्थर को तोड़ाई करिए। ओ आर डी का एग्जाम्पल होता है सिलिकोसिस। ओ आर डी का एग्जाम्पल होता है सिलिकोसिस। एक बार नीट में ये भी क्वेश्चन आ गया, ओ आर डी का एग्जाम्पल होता है सिलिकोसिस, सिलिकोसिस। ओ आर डी का एग्जाम्पल होता है सिलिकोसिस। अब समरी में कुछ खासकर कुछ बताएं बचा नहीं है। अब हम आपको नेक्स्ट चैप्टर में, नेक्स्ट चैप्टर इसको हम कंटिन्यू करेंगे। चैप्टर नंबर हम 18 पढ़ाएंगे एन सी ई आर टी का, यूनिट 5 फिजियोलॉजी का। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर था breathing and exchange of gases. देखिए जो ह्यूमन फिजियोलॉजी होगा वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। हम breathing and exchange of gases का इसका हम पॉडकास्ट सीरीज भी शूट करेंगे, तो उसमें हमारा ऑडियो सीरीज होगा, वहाँ पर ऑडियो सीरीज आप जाके सुन भी सकते हैं। जल्दी हमारा ऑडियो सीरीज आने वाला है breathing and exchange of gases का। सभी चैप्टर जितने हम चैप्टर पढ़ाएंगे सभी चैप्टर का हम ऑडियो सीरीज प्रोवाइड करवाएंगे। इस ऑडियो सीरीज ये फ़ायदा होगा आपको, कहीं पर आप जा रहे हैं, आप ईयरफोन लगा के सुन रहे हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा। चल भी रहे हैं, आपका तैयार भी हो रहा है।
तो अब हम आपको नेक्स्ट चैप्टर, नेक्स्ट टॉपिक में हम, नेक्स्ट Video Lecture में हम अपना जो चैप्टर नंबर 18 है उसको हम स्टार्ट करेंगे। चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। हम आपको पूरा complete N C E R T eleventh और N C E R T twelve पूरी कंप्लीट ऐसे बायोलॉजी पढ़ाएंगे। ये हमारा क्रैश कोर्स अभी चल रहा है, वीडियो अपलोड कर रहे हैं यूट्यूब पे। जिस जैसे हमारा वीडियो अपलोड हो जाएगा हम आपको चैप्टर वाइज डिस्कस करेंगे, करेंगे और इसके साथ साथ हम CHEMISTRY आपको पढ़ाएंगे। CHEMISTRY जब हमारा पूरा हो जाएगा तो हम आपको फिजिक्स पढ़ाएंगे। Bye bye.